हेलो स्टूडेंट्स, मैं ऋषिराज यादव, टीम C L C, और मेरे साथ डॉक्टर आयुष पारिक हैं। हम आज GuruNEETi का एपिसोड नंबर पैंतीस डिस्कस करेंगे। और जैसा कि आपको पता है कि C L C जो है वो यूट्यूब पर एक यूनिक आइडिया के एपिसोड्स आजकल डिस्कस कर रही है, तो हम मिक्स्ड फॉर्म में न्यूरल एंड केमिकल कोऑर्डिनेशंस की बात करेंगे और इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं N C E R T based approach को लेकर हम ये सभी क्वेश्चंस आपके सामने आज डिस्कस करेंगे और डॉक्टर आयुष पारिक भी उसमें मेरा हंड्रेड परसेंट साथ देंगे।
जी सर बिल्कुल, आपकी बात एकदम सही है। एक जो चीज सर अभी मैंने नोटिस की है, जो एन टी ए का ये ट्रेंड बन गया है कि एन सी ई आर टी के अकॉर्डिंग आसपास क्वेश्चन तो वो पूछती है, पर फिर भी क्वेश्चंस ऐसे पूछे जाते हैं कि उनमें ऑप्शंस बहुत कंफ्यूजिंग होते हैं, ताकि बच्चों को उन ऑप्शंस में से सही ऑप्शन वो किस तरीके से चूज कर पाए, उनको आज हम उन ट्रिक्स की भी हम लोग बात करेंगे साथ में कि हम कैसे सही आंसर तक पहुंच पाए। वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। कई बार लैंग्वेज के कारण ही हमारा पूरा क्वेश्चन गलत हो जाता है, कंसेप्ट हमें बहुत अच्छे से आता है, एन सी ई आर टी सर बच्चे पता नहीं कितनी बार निकाल लेते हैं फिर भी गलत कर देते हैं, तो ये अपने आप में काफी बड़ी बात है। चलिए सर स्टार्ट करते हैं।
बिल्कुल, इसको हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई करने की कोशिश करें तो हमारे को इनकरेक्ट और करेक्ट स्टेटमेंट के यदि क्वेश्चंस पता लग जाएं तो उससे हमें यह भी पता लगेगा कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट या इनकरेक्ट है, तो हमें यह आइडिया मिलेगा कि हमें एन सी ई आर टी को किस तरीके से, जी बिल्कुल जी।
बहुत आते हैं सर आजकल। जी बिल्कुल, किस तरीके से पढ़ना है, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है सर, उसके आगे पीछे पूरा पेपर आता है। तो चलिए सर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है हमारा ये लेक्चर।
और फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया, how many statements is oblique are incorrect, निम्न में से कितने कथन असत्य हैं। आपको यह बताना है how many statements are incorrect.
जी
तो हमारे पास कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, उन स्टेटमेंट में फर्स्ट स्टेटमेंट है neural network point to point connect for a quick coordination.
बिल्कुल, पॉइंट टू पॉइंट। अब एक और चीज कि हम अगर ऐसे कोई स्टेटमेंट पढ़ें जिसपे पूरा स्टेटमेंट टिका हुआ हो, तो उनको अपन क्या करें, राउंड इस तरीके से कर लेंगे स्टूडेंट्स, तो आपको बहुत बेनिफिट होगा आंसर तक जाने पे।
जी, ये पॉइंट टू पॉइंट, और आपको ये भी पता है कि Nervous system में और endocrine system में सबसे फास्टेस्ट सिस्टम कौन सा है, तो ये स्टेटमेंट तो क्या हो गया, करेक्ट।
नर्वस बिल्कुल सर,
सेकंड स्टेटमेंट है endocrine system provide chemical coordination by hormone. Endocrine system, इसका मतलब ये केमिकल कोऑर्डिनेशन की बात कर रहा है और जो हार्मोन के द्वारा प्रोवाइड होगा, तो ये स्टेटमेंट भी क्या है, करेक्ट।
सही हो गया बिल्कुल सर।
थर्ड स्टेटमेंट है muscular action occur under hormonal regulation.
ये
क्या डॉक्टर आयुष सर, ये मस्कुलर एक्शन हार्मोनल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग होगा क्या?
सर अगर ऐसे होता तो मैं इंतजार करता कि मैं पेन को कैसे उठाऊं, क्योंकि जब तक मेरे बॉडी से हार्मोन वहां तक पहुंचते तो जब तक जो रिफ्लेक्स एक्शंस जो मसल्स परफॉर्म करती हैं वो तो हो ही नहीं पाता, हार्मोन के थ्रू होता, क्योंकि मस्कुलर एक्शन बहुत फास्ट होता है।
जी
मैंने सोचा और फटाफट अपना पेन यहाँ टच कर दिया, तो ये तो गलत हो गया सर।
जी, इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं Nervous system के बाद endocrine system का रोल होता है, तो इसका मतलब ये ऑप्शन क्या होगा?
रोल होता है,
रॉन्ग।
बिल्कुल गलत हो गया,
तो बिल्कुल wrong है। Transmission of impulse in neuron occur through synapse. आपको पता है कंडक्शन क्या है और ट्रांसमिशन क्या है। एक कोई भी न्यूरॉन है, यदि एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन पर यदि ये मैसेज जाएगा तो ये साइनेप्स के थ्रू जाएगा। It means ये स्टेटमेंट भी
सही हो गया। तो सर एक फिर हमने पूछा था, देखिए कई बार ऐसा भी होता है कि ये इज और आर आपको लगेगा are they दिया तो एक से ज्यादा गलत है, तो आपको आपके कॉन्सेप्ट पे चलना है। हमने सभी स्टेटमेंट पढ़े क्यों सर, पर हमारा आंसर अभी यही बताता है कि एक ही गलत है और ऑप्शन में भी है, तो फर्स्ट आंसर लगा देते हैं क्यों, बिल्कुल।
जी जी बिल्कुल जी।
तो फर्स्ट का सही आंसर जो हो गया वो हो गया हमारा फर्स्ट, जो कि गलत स्टेटमेंट है हमारा सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें आप।
जी बिल्कुल सर। देखिए, drinking of alcoholic beverages on hot days is not safe because alcohol inhibits the release of which normally helps to conserve water during dehydration. गर्मी के दिनों में अल्कोहलिक पेय पदार्थ पीना सुरक्षित नहीं है। वैसे तो सर अल्कोहलिक पेय पदार्थ पीना कभी भी सुरक्षित नहीं है, पर अभी हमारे क्वेश्चन के हिसाब से गर्मी की बात की है इसने, क्योंकि अल्कोहल उससे मुक्त होने को संदमित करती है जो कि जल के संरक्षण कर निर्जलीकरण को रोकता है।
जी।
तो ये क्या कह रहा है कि गर्मी के दिनों में अगर कोई अल्कोहलिक बेवरेजेस पीता है तो किस हार्मोन का जो रोल है वो इनहिबिट होगा और वो हार्मोन किसमें हमारे हेल्प करता है। तो हम चारों हार्मोन्स को देखेंगे,
इसका मतलब ये हुआ, मेरे को ऐसा लग रहा है कि वाटर डिहाइड्रेशन को प्रिवेंट करने वाला यदि हार्मोन हमें पता लग जाए तो हमारा आंसर तक हम इजी वे से पहुंच सकते हैं।
पता चल जाए, बिल्कुल इजी पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। ऑक्सीटोसिन, तो ऑक्सीटोसिन तो सर स्मूथ
ऑक्सीटोसिन जो है ये क्या करता है, मिल्क let down hormone है, तो ऑक्सीटोसिन तो मिल्क से रिलेटेड है, इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन तो रॉन्ग है।
और गलत हो गया, और स्मूथ मसल कॉन्ट्रैक्शन को भी करता है, यूट्राइन जो कॉन्ट्रैक्शंस होते हैं उनमें भी होता है, तो इसका तो कोई शराब से और वाटर से रिलेशन यहां पर है नहीं।
जी जी, इसका मतलब ऑक्सीटोसिन चाइल्ड बर्थ और milk let down hormone की तरह बिहेव करेगा।
हाँ, milk let down hormone है और स्मूथ मसल्स में भी कॉन्ट्रैक्शन करता है।
जी, it means first तो रॉन्ग हो गया।
गलत हो गया सर फर्स्ट तो। चलिए second, thyroxine. Thyroxine basal metabolic rate से रिलेटेड है।
जी,
हमारी बॉडी में जो एनर्जी कंजप्शन है उसके लिए जो मेटाबॉलिज्म परफॉर्म होता है उस मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करने वाला बी एम आर को, वो कौन सा हार्मोन है? थायरोक्सिन। ये इसका मेजर फंक्शन है, कैलोरी कंजप्शन रेट जो इसको हम बेसल मेटाबॉलिक रेट कहते हैं। तो इसका भी सर वाटर से रिलेशन तो यहां पर नहीं लग रहा, गलत हो गया।
it means ये भी यहां पर रॉन्ग हो गए।
थर्ड पे ट्राई आइडोथायरोनिन,
इसका मतलब ये टी थ्री की बात कर रहा है, तो रिलेटेड थायरोक्सिन और T three, T four और टी थ्री इसी से रिलेटेड हो गया, इसका मतलब ये ऑप्शन भी नहीं हो सकता
T three की बात कर रहे हैं, thyroxine जी गलत हो गया। अब सर हमारा आंसर आ चुका है यहां पर एंटी डायूरेटिक हार्मोन, जिसे हम लोग अब आप अभी पहचान जाएंगे इस नाम से बहुत फेमस है ये A D H, anti diuretic hormone, जो कि वाटर कंजर्वेशन के लिए अपना रोल प्ले करता है और कलेक्टिंग डक्ट और डी सी टी में वाटर का रीएब्जॉर्प्शन ये प्रमोट करता है
जी। और दूसरा इसका रोल ये भी है कि ये वेसल्स को प्रेस भी करता है, इसीलिए इसको वैसोप्रेसिन भी बोला गया है।
जी, प्रेसिन भी बोला जाता है। तो कुल मिला के बात ये हुई कि गर्मी के दिनों में अगर कोई व्यक्ति अल्कोहलिक बेवरेजेस का यूज कर रहा है तो उसके अंदर ए डी एच हार्मोन का रोल जो है वो इससे प्रभावित होगा और उसके कारण ए डी एच हार्मोन नहीं निकल पाएगा, तो वो व्यक्ति डिहाइड्रेट हो जाएगा, इसलिए हमें कंज्यूम नहीं करनी चाहिए।
क्लियर? हम्म जी,
तो सही आंसर फोर्थ हो जाता है। क्यों सर?
तो करेक्ट आंसर क्या होगा? फोर।
फोर्थ हो गया। ठीक है स्टूडेंट्स जी, प्रेसिंग का
इसी को शॉर्ट फॉर्म में ए डी एच बोल रहे हैं, इसी को वैसोप्रेसिन भी बोल रहे हैं, और और भी देखा जाए तो इसी को पिट्रेसिन के नेम से भी जानते हैं। क्यों सर?
जी सर, बिल्कुल बिल्कुल सर। तो यहां पर बच्चों हम सही आंसर तक पहुंच चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए सर,
जैसा कि अभी आपने देखा, हम किसी भी क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं, मैं और डॉक्टर आयुष पारिक, तो हम करेक्ट अप्रोच की तरफ नहीं जा रहे हैं, हम पहले कौन कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट हैं उसकी तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं। तो फोर्थ ऑप्शन, जो भी फोर्थ ऑप्शन दिए है, थर्ड दिए है, सेकंड दिया है या फर्स्ट दिया है, तो ऐसे में हमें सबसे पहले क्या आइडेंटिफाई करना है, हमें सबसे पहले ये आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा करेक्ट है और कौन सा इनकरेक्ट है, तो ऑटोमेटिकली हम एक राइट अप्रोच की तरफ बढ़ेंगे।
इनकरेक्ट, बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल, ये एकदम बात सही है, क्योंकि वहां पर जो एग्जामिनर बैठा है ना, आप देखिए ये एग्जाम किसके लिए लग रहा है, एम बी बी एस एंट्रेंस exam है।
क्यों सर?
सर्जरी टेबल पर कई बार डॉक्टर कंफ्यूज हो जाता है कि आर्टरी काटे या वेन काटे, और इस छोटे से कंफ्यूजन के कारण पेशेंट की जान चली जाती है। तो यहां पर भी सर एग्जामिनर की अप्रोच यही रहती है कि बच्चे को उस प्रेशर टाइम पे कैसे कंफ्यूज किया जाए, और इस कंफ्यूजन से अगर आप निकल करके आते हैं तो आप बहुत अच्छी रैंक तो सिक्योर करेंगे ही, साथ में बहुत अच्छे डॉक्टर भी बनेंगे आप लोग। तो चलिए
नेक्स्ट क्वेश्चन है, when neuron is not conducting any impulse then axonal membrane.
बस
इसका मतलब डॉक्टर आयुष यहां पर not conducting it means कैसा हुआ?
रेस्टिंग की बात हो रही
रेस्टिंग फेज है।
है जी सर, बिल्कुल रेस्टिंग फेज की बात कर रहा है ये
रेस्टिंग फेज में फर्स्ट स्टेटमेंट दिया है comparatively more permeable to potassium than sodium. क्या स्टेटमेंट करेक्ट है?
जी सर।
ये स्टेटमेंट आपने एन सी ई आर टी का स्टेटमेंट है और बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि सोडियम के कंपैरिजन में पोटेशियम के लिए मोर परमिएबल है।
मोर परमेबल होता है। इस तरीके से अगर हम देखें तो स्टूडेंट्स ये हमारी एक्सोलेमा हो गई, जो इसके बाहर जो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है उसमें हमें सोडियम आयन की कंसंट्रेशन ज्यादा मिला दिखाई देती है, और अंदर की तरफ हम लोग देखें तो जैसे कि ए टी पी होता है तो ए टी पी पर जो फॉस्फेट है इस पे नेगेटिव चार्ज होता है, और साथ ही साथ जो प्रोटीन्स होते हैं उन पर भी नेगेटिव चार्ज होता है। तो हम स्टूडेंट्स कह सकते हैं कि अंदर की तरफ यानी इंट्रासेलुलर फ्लूइड में तो नेगेटिव आयंस ज्यादा है और बाहर की तरफ पॉजिटिव आयन ज्यादा है,
तो हम ये कह सकते हैं कि एक्सोलेमा के बाहर की साइड में रेस्टिंग कंडीशन में पॉजिटिव और अंदर की साइड में नेगेटिव।
नेगेटिव। और पोटेशियम की जो लीकेज चैनल है वो सोडियम की लीकेज चैनल से ज्यादा होती है।
क्लियर जी, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है? करेक्ट है।
बिल्कुल करेक्ट हो गया सर, क्योंकि ज्यादा permeable है।
Second statement, impermeable to negative charge protein present in the axoplasm.
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि ये नेगेटिव जो हमने देखा ये प्रोटीन हो गया, ये इसको क्रॉस करके बाहर नहीं आ पाता क्योंकि हेल्थी है। आयंस जो है वो तो उनके अंदर तो यहां पर लीकेज चैनल्स वगैरह होंगी, पर प्रोटीन जो है बल्क में वो इसके लिए मेम्ब्रेन परमिएबल नहीं होती।
जी, तो इसका मतलब सेकंड स्टेटमेंट भी करेक्ट स्टेटमेंट है।
सही है, बिल्कुल
तो मैं कह सकता हूं both statements are correct.
correct. तो फर्स्ट में ही सर हमें आंसर मिल जाता है, पर एक चीज ध्यान रखना, कई बार आपको लगे कि फर्स्ट में आंसर मिल गया तो ये नहीं कि आप तीनों छोड़ दें, बाकी के बाकी को चेक करना जरूरी है, ठीक है।
हाँ, बाकी को भी चेक करना जरूरी है
पर देखिए सर बाकी तो फिर ये दोनों को इनकरेक्ट बता रहा है, जो ऐसा तो है नहीं, तो सेकंड गलत हो गया। First statement correct, second incorrect, ये भी गलत हो गया क्योंकि हमने देखा कि सर दोनों ही सही है, और थर्ड में सेकंड करेक्ट फर्स्ट इनकरेक्ट, ये भी गलत हो गया। तो सर फर्स्ट में हमें आंसर मिल जाता है, लगा दूं तो देखिए
जी। करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? फर्स्ट होगा। तो इसमें आपने ये भी देखा कि रेस्टिंग पोटेंशियल, यहां पर रेस्टिंग पोटेंशियल का नेम नहीं दिया गया है, not conducting कोई ये मानना है कि वो रेस्टिंग पोटेंशियल को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसका मतलब रेस्टिंग पोटेंशियल को मेंटेन करने के लिए यहां पर सर एक पंप भी काम करता है।
बिल्कुल सर, Sodium potassium पंप बोलते हैं।
उस पंप को क्या बोलते हैं? sodium potassium pump बोलते हैं। और सोडियम पोटेशियम पंप की अहम भूमिका क्या होती है?
थ्री सोडियम आयंस को तो बाहर को बिल्कुल अंदर लेगा।
बाहर की तरफ भेजेगा और दो पोटेशियम को। तो इससे रिलेटेड भी यदि क्वेश्चन आ जाए तो हम बना सकते हैं
और सर ऐसा रेस्टिंग कंडीशन में हम इसको पोलराइज भी तो कहते हैं ना कि न्यूरॉन हमारा क्या है, पोलराइज्ड है।
जी।
तो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल का मतलब हो गया कि पोलराइज्ड कंडीशन है न्यूरॉन की।
हाँ, उस पर पोटेंशियल एक जनरेट होता है तो वो माइनस सेवेंटी होता है
जी सर बिल्कुल। और यानी कि जब इंपल्स कंडक्ट करेगा तो पहले ये देखिए पोल्स बने हुए हैं ना, ये पॉजिटिव पोल ये नेगेटिव पोल, तो इंपल्स जनरेट करेगा तो ये कैसा हो जाएगा, डीपोलराइज्ड हो जाएगा।
जी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले।
तो जी बिल्कुल सर, जी सर,
नेक्स्ट क्वेश्चन है, from the following list of structure present in eye what would be the correct sequence of light. इसके लिए सर हमें एक डायग्राम बनाना पड़ेगा, तो हम एक डायग्राम ड्रॉ करके इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन करना चाहेंगे।
जी सर,
तो यहां से हम ये मान के चल रहे हैं
कि लाइट एंटर हो रही है।
लाइट, क्लियर, फोटोन के फॉर्म में लाइट आ रही।
जी बिल्कुल,
तो सबसे पहले हमारे पास में ये ऑप्शन दिए गए हैं, तो ये किससे रिलेटेड दिए गए हैं? आई से रिलेटेड।
आई से रिलेटेड सर।
तो हमें आई का डायग्राम देखना पड़ेगा। तो आउटर मोस्ट हम ये कह सकते हैं यहां पर कॉर्निया, then लेंस, then ये फाइनली हम ये मान के चल रहे हैं रेटिना।
कॉर्निया हो गया सर, lens हो गया, रेटिना हो गया, जिसपे इमेज पड़ती है और इन्वर्टेड होती है।
जी, इमेज फॉर्मेशन का काम रेटिना करेगा। इसका मतलब लाइट इंसिडेंट हो रही है तो सबसे पहले किस पर गिरनी चाहिए?
कॉर्निया पे।
तो सबसे पहला सीक्वेंस किसका आना चाहिए?
बिल्कुल सर, कॉर्निया का आना चाहिए तो
कॉर्निया का। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि सबसे पहला स्टेटमेंट ई होना चाहिए।
बिल्कुल। तो
तो कौन से ऑप्शन में ई है पहले ये चेक कर ले।
सर थर्ड में भी है यहाँ पर, सेकंड में भी है, फोर्थ में भी है,
फर्स्ट में नहीं है, इसका मतलब फर्स्ट तो हो ही नहीं सकता।
बिल्कुल नहीं हो सकता।
उसके बाद हम ये देख रहे हैं
इसमें सर वन लगा देता हूं क्योंकि ये अच्छी अप्रोच है कि हमें जो मिलता जाए हम उस पर वन टू थ्री लगाते रहे ताकि फटाफट से उन्हें ऑप्शन से हम कंपेयर कर लें।
जी जी जी।
ओके सर, वन लगा दिया सर।
उसके बाद सेकंड किसकी बारी आएगी? लेंस की।
लेंस की, लेंस ऑप्शन में
इसका मतलब यहां पर कहीं पर ऑप्शन में दिया हुआ है लेंस,
नहीं है सर।
लेंस दिया हुआ है, नहीं दिया हुआ, इसका मतलब अब हमें क्या जाना पड़ेगा? रेटिना।
रेटिना, तो रेटिना के क्रॉस सेक्शन की बात पे आ गया सर अब ये क्वेश्चन।
जी, इसकी क्रॉस सेक्शन यदि देखी जाए तो सबसे इनर मोस्ट पर यहां पर photo receptor cells means rods या कोन्स प्रेजेंट होंगे, यहां पर बाइपोलर न्यूरॉन प्रेजेंट होंगे और यहां पर गैंग्लियोनिक लेयर प्रेजेंट होगी।
जी सर। न्यूरॉन्स प्रेजेंट होंगे सर। जी। लेयर प्रेजेंट होगी
इसका मतलब कॉर्निया से जो लाइट आएगी लेंस पर गिरी, लेंस के बाद किसका नंबर है?
जी, गैंग्लियोनिक लेयर का रेटिना में फर्स्ट सबसे पहले।
गैंग्लियोनिक को। गैंग्लियोनिक कहीं ऑप्शन में दिया है, हाँ, तो उसको सेकंड नंबर दे सकते हैं।
बिल्कुल सर, बी पे दिया हुआ है। जी सर बिल्कुल, सेकंड नंबर इसको हमने दे दिया।
फिर उसके बाद किसका नंबर आएगा?
तो सर अब और कंफ्यूजन, अब देखिए यहां पर फोर्थ भी अब खत्म हो गया ऑप्शन, क्योंकि अब अब मल्टीपल चॉइस हो गया, कौन बनेगा करोड़पति की तरह फिफ्टी फिफ्टी, यानी सेकंड और थर्ड की कहानी हो गई अब सर।
जी जी जी
इसको भी हम हटा देते हैं
जी। अब हमें यह देखना है इसके बाद किसका नंबर है? Bipolar neuron.
Neuron का।
क्या ऑप्शन में बाइपोलर न्यूरॉन दे रखा है?
बिल्कुल सर, जी पर दिया हुआ है
हाँ, इसका मतलब इसको कौन सा नंबर मिलना चाहिए? थर्ड।
इसको, आ, हाँ इसको थर्ड मिल जाना चाहिए सर,
हाँ, तो अब शायद क्वेश्चन को इजी अप्रोच से हम सॉल्व भी कर सकते हैं कि फर्स्ट नंबर ई का आना चाहिए, सेकंड बी का आना चाहिए, थर्ड जी का आना चाहिए।
जी का आना चाहिए।
इसका मतलब ये ऑप्शन सर गलत हो गए।
गलत हो गया, सेकंड मिल गया सर हमें आंसर।
कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा?
जी
क्लियर है बेटा?
जी
इस तरीके से क्वेश्चन को सोल्व किया जाए तो हम इजी वे से हम अपने आंसर तक पहुंच सकते हैं।
बिल्कुल सर।
Next question.
Sir इस नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं थोड़ा सा एक आपको एक बात बताना चाहता हूं आई वाले में कि हमने ये देखा स्टूडेंट्स की रेटिना पर जो इमेज बनती है वो सर इन्वर्टेड बनती है और वो जाकर के सीधी होती है कहाँ पे, हमारे ब्रेन के अंदर, ब्रेन में जब उसकी प्रोसेसिंग होती है।
जी जी
तो यहाँ पर सर एक मेरे नोन थे, उनको इस तरीके की डिजीज थी कि उनको ऐसा लगता था कि उनको चीजें उल्टी दिखाई दे रही है, एक साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर उनको था।
जी
तो ये क्वेश्चन आप लोग ध्यान रखना स्टूडेंट्स कि रेटिना पर जो इमेज बन रही है एक्चुअली में वो इन्वर्टेड है और फिर उसको ब्रेन में जाके जब उसकी प्रोसेसिंग होती है उसको अपराइट करके देता है, है ना।
जी, वो उसको अपराइट करके दे।
चलिए सर फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है। अब देखिए बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, एक डायग्राम है, हमें इसके आ, इसको बेसिकली आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा पार्ट क्या है। Select the correct option to represent A to D in the given structure of a neuron. A to D बनाना है सर, तो देखिए ऑप्शंस को बाद में पढ़ेंगे, ऐसे क्वेश्चंस में ऑप्शन को मत देखिए, आपके पास डायग्राम है, आपने उसकी प्रैक्टिस की है, तो आप पहले अपने आप डायग्राम में उसको हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं पार्ट्स को।
तो यहां पर ए जो है, मैं ये कह सकता हूं ए डेंड्राइट्स को रिप्रेजेंट कर रहा है,
जी सर डेंड्राइट हो गया सर,
बी बी यहां पर सेल बॉडी या मैं कह सकता हूं साइटोन को रिप्रेजेंट कर रहा है।
बी हमारा सेल बॉडी हो गया, साइटोन हो गया जी,
क्लियर। डी जो पार्ट है वो मैं कह सकता हूं ये साइनेप्टिक
सिनेप्टिक नोब हो गए ना सर जी।
नोब को रिप्रेजेंट कर रहा है
ये एक्सॉन के ये एक्सॉन के टर्मिनल हैं और इन पे साइनॉप्टिक नोब लास्ट में लगा हुआ है, ठीक है सर
जी। और सी सी किसको रिप्रेजेंट करेगा? सी रिप्रेजेंट कर रहा है, यहां पर माइलिन शीथ प्रेजेंट है, माइलिन शीथ के बीच में जो गैप प्रेजेंट है उसको क्या बोलते हैं हम?
जी सर।
Node of Ranvier.
रहने जी,
तो इस तरीके से हम नोड ऑफ रेनवियर भी कंसीडर कर सकते हैं और क्या पता ये डेंड्राइट, साइटोन या एक्सोनिक वाला पार्ट भी हो सकता है
ये पूरा एक्सॉन एक्सॉन ये पूरा सर इसमें क्योंकि अभी अलग से दिख नहीं रहा तो हम पूरा एक्सॉन ही इसको मान लेते हैं ना सर।
जी। तो इस तरीके का ऑप्शन चेक करें
तो देखिए सर पहला पढ़ते हैं डेंड्राइट, बिल्कुल सही है, ए पर, बी पर सेल बॉडी, सी पर एक्सॉन, डी पर सिनेप्टिक नोब।
जी।
तो फर्स्ट में आंसर मिल जाता है सर हमें।
जी, फर्स्ट ही करेक्ट है इसका मतलब। सेकंड और चेक करो
अब ए पर एक्सॉन, हाँ ए पर एक्सॉन बता रहा है तो गलत हो गया, ए पर तो एक्सॉन हो ही नहीं सकता, तो ये तो बात ही गलत हो गई सर इसकी तो, है ना।
जी, रॉन्ग।
ए पर डेंड्राइट ठीक है, बी पर सेल बॉडी ठीक है, सी पर एक्सॉन हिलॉक, ये
इसका मतलब एक्सोन हिलोक इस पार्ट को बोलते हैं, लेकिन ये कह रहा है सी एक्सोन हिलोक है जो कि रॉन्ग है।
जी सर जहां से एक्सॉन निकलता है, गलत हो गया ना सर, ठीक है, तो भी रॉन्ग।
It means ये भी रॉन्ग।
ए पर फिर एक्सॉन बता दिया, ये तो बिल्कुल ही अंडरस्टूड बात है कि ये भी हमारा क्या हो गया, गलत हो गया। तो पहले पर ही फर्स्ट पे ही हमें आंसर मिल जाता है सर इस पे, तो फर्स्ट हो जाएगा स्टूडेंट्स, क्योंकि फिफ्थ का आंसर क्या हो गया, फर्स्ट हो गया सर।
It means correct statement कौन सा होगा इसका जी।
चलिए सर नेक्स्ट पे जी,
नेक्स्ट जी, नेक्स्ट देखिए बेटा, a diagram showing axon terminal and synapse is given, identify correctly at least two of A to D.
hmm snap,
It means यहां से A से लेकर D तक लेबलिंग की गई है, तो आपको करेक्ट आइडेंटिफाई करना है।
वही तरीका, इनको भूल जाऊं।
जी
सबसे पहले हम इनकी नेमिंग करते हैं।
जी जी
हमने डायग्राम पढ़ा हुआ है, आपने सबने एनसीईआरटी ने बहुत कलरफुल डायग्राम आप लोगों को दे रखे हैं, तो आपको डायग्राम टिप्स पे होने चाहिए उनकी लेबलिंग के हिसाब से। तो सर लेबलिंग करें तो हम्म
ये जो A है, A मैं ये कह सकता हूं ये रिसेप्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है
रिसेप्टर है सर जी। और सर ये जो सी है, ये जो बल्ब लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, इन्हें हम सिनेप्टिक वेसिकल्स कह सकते हैं, जो वेसिकल जो कैल्शियम आयन के अंदर आने से ब्रस्ट हो जाती हैं, जिनसे न्यूरोट्रांसमीटर क्लेफ्ट में आ जाता है जी।
जी, ये साइनेप्टिकल वेसिकल हो गया जी, बाहर निकलेगा। अब इसका मतलब मैं कह सकता हूं साइनेप्टिकल वेसिकल के अंदर न्यूरोट्रांसमीटर फिलअप है और ये जो बाहर आया है तो बी क्या है, न्यूरोट्रांसमीटर
जी सर, बी न्यूरोट्रांसमीटर हो गया सर। और ये जो दो मेम्ब्रेन है सर, ये इस तरीके से एक मेम्ब्रेन यहां पर और एक मेम्ब्रेन यहां पर, तो ये डी को तो सर ये तो प्रीसिनेप्टिक मेम्ब्रेन हो गई, और ये जो लोअर एंड वाली हो गई ये पोस्ट सिनेप्टिक हो गई।
जी जी, तो वो प्री साइनेप्टिक और ये पोस्ट साइनेप्टिक,
जी, प्रीसिनेप्टिक, और ये कौन सी हो गई, पोस्ट।
पोस्ट साइनेप्टिक। अब देखें फर्स्ट ऑप्शन क्या दिया गया है सर
हम्म और सर इनके बीच में जो खाली जगह है ये सिनेप्टिक क्लेफ्ट हो गई, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन सही है sir.
जी, फर्स्ट ऑप्शन है ए रिसेप्टर है, It means ये करेक्ट है, and C synaptic vesicle, it means हमारा फर्स्ट ही करेक्ट हो गया
हम्म C synaptic vesicle, ये भी सही बैठता है सर। हमें सर आज कल सारे फर्स्ट ही फर्स्ट मिल रहे हैं आज, इसमें
जी। लेकिन इसके अलावा भी हमें ऑप्शन को चेक करना जरूरी है।
देखना भी पड़ेगा sir. B synaptic connection
B synaptic connection नहीं है, ये न्यूरोट्रांसमीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है
neurotransmitter, क्योंकि आप देखिए डॉटेड डॉट, ये जो है डॉट डॉट, इनको ये शो कर रहा है हमारा एरो, है ना, के प्लस, बिल्कुल सर, पोटेशियम आयन को दे रखा है इसमें, जो गलत हो गया ना।
और डी कैल्शियम आयन को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता, it means ये तो रॉन्ग हो गया।
ए न्यूरोट्रांसमीटर बता दिया सर इसने, ए न्यूरोट्रांसमीटर तो है ही नहीं because ए तो रिसेप्टर है, गलत हो गया।
रिसेप्टर है तो ये भी क्या हो गया, रॉन्ग।
सी इसने सर अब न्यूरोट्रांसमीटर को बताया है, बट
लेकिन डी जो है वो क्या है, प्री साइनेप्टिक,
कैल्शियम प्री साइनेप्टिक, तो इसने कैल्शियम आयन बता दिया, Wrong हो गया, फर्स्ट हो गया।
ये क्या हो गया, wrong. It means correct answer क्या होगा, फर्स्ट। नेक्स्ट
तो सर ये जो हमने देखा था इससे पहले वाला क्वेश्चन, तो यानी कि मैं इंपल्स ट्रांसमिशन में ऐसा हो गया कि जैसे ही एक्सॉन से हमारी जो इंपल्स है सिनेप्टिक जो नॉब है वहां पर पहुंचती है, तो फिर वो परमिएबल हो जाएगी कैल्शियम आयन के लिए, कैल्शियम आयन अंदर आके सिनेप्टिक वेसिकल को ब्रस्ट कर देंगे, जिनसे जो उनमें भरा हुआ न्यूरोट्रांसमीटर है वो क्लेफ्ट में आ जाएगा और क्लेफ्ट में आके वो पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन को एक्टिवेट कर देगा ताकि उस पर इंपल्स का जनरेशन हो जाए, है ना सर?
जी, तो इस तरीके से क्वेश्चन प्रैक्टिकली बेस्ड भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि वहां पर यदि हमारे पास कैल्शियम आयन प्रेजेंट है साइनेप्टिक क्लेफ्ट में, कोई मैं ऐसा बाहर से एलिमेंट डालता हूं जो वहां के कैल्शियम को खत्म कर दे।
जी जी,
कैल्शियम को खत्म कर देगा तो कैल्शियम साइनेप्टिकल वेसिकल के पास नहीं पहुंच पाएगा, साइनेप्टिकल वेसिकल ब्रस्ट नहीं हो पाएगी, तो क्या नर्व इंपल्स का ट्रांसमिशन हो पाएगा?
उसे ब्रश नहीं कर पाएगा जी, बिल्कुल नहीं हो पाएगा सर,
नहीं हो पाएगा। इस तरीके के भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं
पूछे जा सकते हैं। और सर एक एंजाइम, जैसे अगर एसिटाइल कोलिन न्यूरोट्रांसमीटर है तो एक एंजाइम भी होता है ना जो कोलिन एस्ट्रेज, ताकि काम खत्म हो गया तो
जी। हाँ, एसिटाइल कोलिनेस्ट्रेज वो उसको क्या कर देगा, एसिटाइल कोलिन को ब्रेक कर जी
एसिटाइल कोलिन को, ताकि वो उसे बार बार इरिटेट ना कर पाए। ठीक है सर, चलिए सेवेंथ नंबर का क्वेश्चन वापस डायग्रामेटिक बेस्ड क्वेश्चन हो गया, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है ये साफ। तो सर अब इससे ये हमारा ब्रेन का इसने लेटरल व्यू दे रखा है, है ना, लेटरल व्यू में हमें इसमें आइडेंटिफाई करना है स्ट्रक्चर।
जी। तो हम कह सकते हैं इस सेक्शन को सेजाइटल सेक्शन भी बोल सकते हैं।
हाँ सर, सैजाइटल सेक्शन हमें दे रखा है और करेक्ट ऑप्शन हमें आइडेंटिफाई करने हैं ए से डी तक। तो चलिए सर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए ए क्या हो गया सर, ए
ए पार्ट जो है, ए पार्ट ये हमारे ब्रेन का लार्जेस्ट पार्ट है, तो मैं कह सकता हूं ये सेरेब्रम का पार्ट है, और जब उसका सेजाइटल सेक्शन लिया तो मैं कह सकता हूं सेरेब्रम दो सेरेब्रल हेमिस्फीयर से, तो ये क्या है, सेरेब्रल हेमिस्फीयर।
जी सर सेरेब्रल, हाँ हाँ हेमिस्फीयर से मिलके बना होता है सर, हेमिस्फीयर। और सर इसके जो आउटर पार्ट होता है उसे हम सेरेब्रल कॉर्टेक्स भी कहते हैं, है ना सर।
जी
अब ये सी पे आ जाता हूं सर, मेरी तरफ सी पढ़ रहा है तो सर सी देखिए ये मेरे को लगता है हाइंड ब्रेन का पार्ट है और सेरिबेलम के सामने है जो ब्रिज की तरह कंट्रोल करता है इंपल्सेस को।
जी
तो सर ये पोन्स है, है ना, ये पोन्स हो गया, ठीक है सर।
जी
और बी क्या है, बी सर ये वही तो नहीं है जो दोनों सेरेब्रल हेमिस्फीयर को कनेक्शन बनाने का काम करता है,
बिल्कुल सही, ये दोनों को कनेक्ट कर रहा है और इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं कार्पस कैलोसम।
कैलोसम। जी सर,
ए क्या है, सेरेब्रल हेमिस्फीयर, बी क्या है, कार्पस कैलोसम, सी क्या है, पॉन्स।
कॉर्पस कैलोसम, पोन्स है सर।
इस तरीके का मैच पहले चेक कर लेते।
और सर डी, डी सर यहां देखिए मेडुला ऑब्लांगेटा से एक स्ट्रक्चर जो हमारे वर्टिब्रल कॉलम में जा रही है, I think कॉर्ड है।
इसका मतलब डी स्पाइनल कॉर्ड जी,
और सर ये जो ट्री लाइक स्ट्रक्चर है ये सेरेबेलम हो गया है ना, ठीक है।
सेरेबेलम। ये याद रहना चाहिए कि सेरेब्रम फोरब्रेन का पार्ट है और सेरेबेलम हाइंड ब्रेन का पार्ट।
हाँ, और एक और बड़ा दिलचस्प सा है कि ये सर हमारे इनवॉलेंट्री मसल्स का वो कंट्रोलिंग वाला भी है कि अल्कोहलिक बेवरेजेस के पीने से जो सेरेबेलम है वो अफेक्ट होता है, ताकि कोऑर्डिनेशन,
कोऑर्डिनेशन उसका क्या हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है, जिससे वो लड़खड़ा के चलने लगता
हाँ डिस्टर्ब लड़कड़ा। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट सर पूछा गया था कि वॉलेंट्री मसल्स का इनवॉलेंट्री कंट्रोल कौन करता है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है अपने आप में। तो वॉलेंट्री मसल्स यानी जिनको मैं कंट्रोल कर सकता हूं मेरे द्वारा, उनका इनवॉलेंट्री कंट्रोल, उनमें बैलेंसिंग बनाए रखने का कंट्रोल सेरेबेलम करेगा, है ना सर।
बेलम करें। बिल्कुल
तो अब सर हम आ जाते हैं क्वेश्चन के ऊपर, इनके हिसाब से ऑप्शंस छांटते हैं। तो पहला सर ए हमने सेरेब्रल हेमिस्फीयर लगाया है बिल्कुल, तो फर्स्ट है सर। बी ये बता रहा है स्पाइनल कॉर्ड, गलत हो गया क्योंकि बी तो सर स्पाइनल कॉर्ड है ही नहीं, बी तो क्या है, कॉर्पस कैलोसम है।
जी
तो पहला ऑप्शन हमारा रॉन्ग हो गया। सेकंड सर ए पर इसने कॉर्पस कैलोसम बता दिया, तो ये भी गलत हो गया, ए पर तो सेरेब्रल हेमिस्फीयर है।
जी
थर्ड पे आ जाते हैं। अब ए पर सेरेब्रल हेमिस्फीयर बता रहा है, करेक्ट दिख रहा है सर।
हेमिस्फीयर, ये स्टेटमेंट करेक्ट जैसा दिख रहा है,
बी कॉर्पस कैलोसम, ये बात भी सही है, और सी पोन्स और D spinal cord, तो यही करेक्ट ऑप्शन है।
ये भी spinal cord hundred percent correct option है।
बाकी तो फिर सर ए पर इसने, हाँ तो फोर तो सर वैसे ही गलत हो गया क्योंकि ए पर स्पाइनल कॉर्ड बता रहा है,
फोर्थ को भी चेक करो, नहीं ये भी पॉसिबल नहीं है। It means first, second and fourth incorrect हो गए, तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा?
second are incorrect हो गए, थर्ड ऑप्शन हो गया सर, है ना।
ठीक
ठीक है, तो ये सर हमारा सेवेंथ नंबर के क्वेश्चंस तक हम लोग डिस्कस कर चुके हैं जी।
जी, Next question
next है सर, बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, which part of human ear play no role in hearing but is otherwise very much required, यानी कि मानव कर्ण के किस भाग की सुनने में कोई भूमिका नहीं होती लेकिन ये अति आवश्यक होता है। तो यहां पर सर अब ये हमारे ईयर से रिलेटेड इंटरनल ईयर की बात यहां पर ये कर रहा है।
जी।
तो
इंटरनल ईयर में यदि अपर पार्ट की बात की जाए तो इस तरीके से थ्री सेमी सर्कुलर कैनाल होंगी,
जी सर, यूट्रिकल और सेक्यूल,
उसके नीचे यूट्रिकुल और सेक्युल जिसे हम बोलते हैं ओटोलिथ ऑर्गन, और उसके लोअर एंड पर इस तरीके से कॉइल्ड पार्ट के फॉर्म में यहां पर क्या होगा, कोक्लिया।
जी सर, जी कॉइल पार्ट होता है कॉक्लिया। तो सर कॉक्लिया तो हियरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है
इसका मतलब हमने यहां रिमूव कर सकते हैं इस पार्ट को, क्योंकि ये खुद कह रहा है नो रोल इन हियरिंग।
जी सर, कि सुनने में कोई रोल नहीं हो कान का, है ना।
बिल्कुल
तो अब बचा कौन सा सर, ये हमारा वेस्ट, ये पार्ट है, इनको combinedly vestibular apparatus,
ये पार्ट बच गया। semi circular canal और ओटोलिथ ऑर्गन, इन दोनों को यदि कनेक्ट कर देता हूं तो क्या बोलते हैं सर इसको?
vestibular apparatus
It means correct answer क्या होना चाहिए?
थर्ड होना चाहिए सर, क्योंकि ईयर ड्रम तो सुनने में तो इसका रोल है ही ईयर ड्रम का। ऑर्गन ऑफ कोर्टाई तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है जो वाइब्रेशंस को बेसिकली न्यूरोट्रांसमीटर्स के थ्रू वो कन्वर्ट करता है नर्व इंपल्सेस में, और ईयर ऑसिकल्स जो हैं ये भी नहीं होगा,
नर्व, ये ईयर ओसिकल्स जो हैं ये साउंड को एम्पलीफाई करने का काम, it मीन्स हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा?
एम्पलीफाई करने का काम करते हैं।
थर्ड,
तो सर ईयर ऑसिकल्स में एक हमारी बॉडी की सबसे छोटी बोन भी होती है,
जिसे बोलते हैं स्टेपीज।
स्टेपीज, है ना सर। तो एट्थ में हम सही आंसर थर्ड पे लगा सकते हैं, तो थर्ड हमारा क्या हो गया स्टूडेंट्स, सही आंसर हो गया।
जी,
चलिए सर नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट, अब ये डायग्राम है बच्चों, ये थोड़ा सा एन सी ई आर टी का डायग्राम बिल्कुल क्रॉस सेक्शन जो हमें दे रखा है वो हमसे अब ये क्या करवा रहा है कि हमें इसको लेबलिंग करवा रहा है, ठीक है।
लेबलिंग करवा रहा है।
तो the diagram of the sectional view of cochlea, cochlea का सेक्शन इन्होंने काट के रखा है of human ear, identify A to E, हमें ए टू ई आइडेंटिफाई करना है। तो इनको ऑप्शंस को वही तरीका हमारा, इनको हम भूल जाएंगे, पहले लेबलिंग करते हैं फिर इनमें से मिलाएंगे।
तो ए से ई तक मैं लेबल कर देता हूं और फिर उसको हम पहले ऑप्शन हमें देखने नहीं है क्योंकि हमें तो डायग्राम ऑलरेडी,
जी सर, हम ऑप्शंस देखेंगे, देखनी नहीं है क्योंकि क्योंकि इससे कंफ्यूजन हो जाएगा, फिर हम ऑप्शंस पहले देख लेंगे, तो हम पहले लेबल करते हैं।
जी, तो पहले खुद लेबल कर लेते हैं हम।
जी सर,
मैं यहां पर ए को लेबल करूं तो मुझे ऐसे लग रहा है कि ए जो पार्ट है वो स्केला मीडिया भी हो सकता है, और ए के अंदर यदि कोई फ्लूइड फिलअप है तो मैं कह सकता हूं वो एंडोलिम्फ भी हो सकता है।
जी जी सर, एंडोलिम्फ भी हो सकता है,
तो ए पार्ट स्केला मीडिया या एंडोलिम्फ।
एंडोलिम्फ, बिल्कुल सर। सेम इसी तरीके से ई भी है।
उसके बाद ई पार्ट पर चलते हैं।
हाँ
ई पार्ट मैं कह सकता हूं कि इसका अपर चैम्बर है।
जी सर,
इस अपर चैम्बर में मैं कह सकता हूं ये स्केला वेस्टिबुलाई, और स्केला वेस्टिबुलाई के अंदर कौन सा लिक्विड फिलअप हो सकता है, तो मैं यहां पर पेरिलिम्फ भी कह सकता हूं।
पेरिलिम्फ जी सर,
इसके बाद हम बात करें डी पार्ट की।
डी
डी पार्ट क्या है? स्केला टिम्पेनाई, इसके अंदर भी कौन सा लिक्विड होगा?
टिम्पैनी,
पेरिलिम्फ।
पेरिलिम्फ ही होगा सर।
इसका मतलब ए, ई और डी को हम इजी वे से लेबल कर चुके हैं।
अब सी और बी जी
अब यहां पर सी दिया हुआ है। सी इस मिडल चैम्बर का बेस है,
बेस है सर,
बेस है, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा होगा?
बेसिलर मेम्ब्रेन को।
बेसिलर मेम्ब्रेन,
और इसी बेसिलर मेम्ब्रेन के ऊपर सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है जो हियरिंग में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, कोर्टाई कहते हैं।
जिसे ऑर्गन ऑफ कोटाई बोला जाता है।
सही है सर, तो बी ऑर्गन ऑफ कोर्टाई हो गया।
हाँ, बी ऑर्गन ऑफ कोटाई
और सर अगर थोड़ा सा अगर इसकी जगह टेक्टोरियल मेम्ब्रेन अगर वो लिख देता,
तो भी सही होता, क्योंकि क्या पता है ये बी की लाइनिंग टेक्टोरियल मेम्ब्रेन पर जा रही
मेम्ब्रेन को कर रहा है, क्योंकि कई बार क्या होता है बच्चों, देखो एग्जामिनर क्वेश्चन जब डालता है डायग्राम तो वो तो कंप्यूटर में तो साफ आ जाता है, पर हम लोग ऑफलाइन मोड में जब एग्जाम देते हैं तो प्रिंटिंग में कई बार बहुत कंफ्यूजन होता है सर कि ये किसको, ये एरो कहां पे खत्म हो रहा है।
जी,
तो कई तो बच्चे मैंने ऐसे देखे कि वो मिलाते रहते हैं कि ये कहां हो रहा है, क्या हो रहा है। आपको उसके आसपास के पॉसिबल स्ट्रक्चर्स ध्यान में रखने हैं और उनको फिर ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमें देख लेना है जो भी दे रखा हो।
इसीलिए मैंने यहां पर डबल लेबलिंग की है।
डबल लेबलिंग की है सर
अब हमारे पास ये स्ट्रक्चर भी दिखाई दे रही है, तो इसको भी लेबल कर सकते हैं हम कि ये क्या है, रिस्नर्स मेम्ब्रेन।
जी, मेम्ब्रेन हो गई सर
मेमोराइज करने के लिए ये रिस्नर्स मेम्ब्रेन, ये बेसिलर मेम्ब्रेन, ये ऑर्गन ऑफ कोटाई या इसकी मेम्ब्रेन जो है टेक्टोरियल मेम्ब्रेन, ये स्केला टिम्पेनाई, ये स्केला मीडिया, सराउंडिंग में पेरिलिम्फ है, बीच में एंडोलिम्फ है। अब लेबलिंग को मैच कर सकते हैं सर।
लेबलिंग। और सर थोड़ा सा अगर हम मैकेनिज्म ऑफ हियरिंग पे चले जाएं तो जैसे मैंने बोला, बोलने के बाद जो वाइब्रेशंस है वो हमारे जो कैनाल है उसके थ्रू हमारे ईयर ड्रम से स्ट्राइक हो रहे हैं, ये हमारे आउटर ईयर, फिर अंदर मिडिल ईयर में हमारे ईयर ऑसिकल्स आ जाएंगी और स्टेपीज, फिर इंटरनल ईयर पे वो इस तरीके से ओवल विंडो पर देखिए जो हमारी ये ईयर ऑसिकल्स है इनमें जो लास्ट वाली बोन होती है ये ओवल विंडो पर जैसे हम नॉक करते हैं इस तरीके से वाइब्रेशन पैदा करती है, और ये वाइब्रेशन इन कॉक्लिया में आते हैं और उनको जज करने का काम कौन करते हैं, उसके कारण टेक्टोरियल मेम्ब्रेन पे वाइब्रेशन होता है और ऑर्गन ऑफ कोर्टाई उन वाइब्रेशंस को समझ करके नर्व इंपल्स में उन्हें कन्वर्ट कर देता है।
जी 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 मैलियस, इनकस और स्टेपिस से होते हुए आगे बढ़ेंगे। ओवल विंडो, जी।
तो ब्रेन फिर हमारा जज करता है कि इस वाइब्रेशन के अकॉर्डिंग कौन सा वर्ड या कौन सा साउंड होना चाहिए।
On the basis of previous experience और मेमोरी।
मेमोरी, तो जैसे कि मेमोरी वर्ड मैंने इंग्लिश में बोला तो जो इंग्लिश समझते हैं उनका ब्रेन उसे मेमोरी समझेगा, पर क्या पता मेमोरी को कहीं चाइनीज लैंग्वेज में कुछ और कहते हो तो वो उसको उस तरीके से समझेगा।
जी। जी बिल्कुल जी।
यानी जो भी काम है वो ब्रेन का है, इनका काम तो केवल इंपल्सेस को वहां तक पहुंचाना है।
इसको साउंड को सेंस कर कर ब्रेन तक ले जाने के लिए एक नर्व भी है जिसे हम कह सकते हैं auditory nerve number eight.
Eight sir, बिल्कुल।
क्लियर?
तो अब इसको देख लेते हैं।
तो आप लेबलिंग को मैच करवा सकते हैं
तो चलिए सर, ए पर इसने स्केला मीडिया बताया, हमारा क्या आ रहा है सर? स्केला मीडिया आ रहा है और एंडोलिम्फ है, पर हमें मिल गया स्केला मीडिया।
मीडिया। जी
बी पर सर ऑर्गन ऑफ कोर्टाई बताया, ठीक है, ये भी हमारा एकदम मैच हो रहा है।
जी
सी पर बेसिलर मेम्ब्रेन है सर, सी पर बेसिलर मेम्ब्रेन है, बिल्कुल है सर।
जी।
डी पर स्केला टिम्पेनी, डी पर स्केला टिम्पेनी है, और ई पर स्केला वेस्टिबुलाई है।
स्केला टिम्पेनाई है। सभी के सभी मैच हो रहे हैं सर इसमें। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं फर्स्ट तो हमें करेक्ट लग रहा है, लेकिन इसके अलावा सेकंड, थर्ड और फोर्थ को भी चेक कर लेते हैं।
चेक कर लेते हैं सर एक बार। फर्स्ट को मैं यहाँ पर डॉट लगा देता हूं क्योंकि ये हमारा करेक्ट हो सकता है, जैसे करेक्ट तो है ही।
हम्म
सेकंड पर सर इसने ए पर स्केला वेस्टिबुलाई बताया है,
ए स्केला वेस्टिबुलाई, ये पॉसिबल ही नहीं है, it means wrong,
तो हो पॉसिबल ही नहीं है sir, wrong हो गया। फिर सर इसने थर्ड पे वापस वही गलती कर दी, स्केला वेस्टिबुलाई बता दिया, ये भी रॉन्ग हो गया सर।
ये भी रॉन्ग हो गया
फोर्थ पे सर तीनों में इसने वही गलती की है, स्केला वेस्टिबुलाई, तो ये भी गलत हो गया।
जी
तो फर्स्ट में ही हमें हमारा आंसर मिल गया, क्यों?
बिल्कुल।
तो सर फर्स्ट आंसर इसका कर देते हैं हम लोग लेबलिंग वाले क्वेश्चन का। बहुत अच्छा क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, ये पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम के अंदर
इस तरीके का पूछा जा चुका है पहले भी
पूछा जा रहा है, क्योंकि एनटीए सर एनसीईआरटी के आसपास ही क्वेश्चंस बना रही है। वो आपको पीएचडी नहीं करवाना चाहती, वो आपको बीएससी एमएससी नहीं करवाना चाहती, आपको ट्वेल्थ तक के जो सब्जेक्ट की नॉलेज है वो अच्छे से होनी चाहिए ताकि आप बिना कंफ्यूजन के सही आंसर तक पहुंच पाए। क्यों सर?
जी
चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं sir. Arrange the correct sequence, वही आ गया सर आंखों का वापस से।
जी
Arrange the correct sequence of pathway of light from outside to inside the eyeball of human eye. तो हमें सर पूरा आई बॉल का देखना पड़ेगा किस तरीके से लाइट करती है। डायग्राम की शायद जरूरत है यहां पर हमें,
बिल्कुल। तो इसके लिए हमें डायग्राम बनाना पड़ेगा।
बिल्कुल सर बनाना पड़ेगा
डॉक्टर आयुष पारिक, हम बार बार हम एक चीज देख रहे हैं यहाँ पर कि जब भी कोई क्वेश्चन हमने पढ़ा तो हमारे दिमाग में डायरेक्टली स्ट्राइक ऑप्शन नहीं कर रहे हैं, उससे पहले हम उस ऑप्शन को खुद डिराइव करने की कोशिश कर रहे हैं।
जी सर। तो शायद सर ये बच्चे अगर ये समझ पाए, ये जो GuruNEETi का मकसद है ये पूरा सफल हो जाएगा कि टीचर्स किस तरीके से, किस अप्रोच से क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, वही अप्रोच सिखाने के लिए पूरा कार्यक्रम आपके सामने लॉन्च किया गया है CLC के द्वारा
जी जी। तो इससे तो बच्चे का टाइम की बचत होगी।
जी।
तो हम डायरेक्टली ऑप्शन ना पढ़कर डायरेक्टली डायग्राम बना सकते हैं। ह्यूमन आई में ये कह रहा है outside to inside, इसका मतलब लाइट, तो हम यहां पर लाइट का फोटोन का पाथवे दिखाते।
Pathway of light inside, light source है जो, जी सर।
फिर हमारे पास आई,
यहाँ पे यहां से बना लेते हैं सर, लाइट इधर इधर से शो कर दे ताकि आपके पास जगह बन जाएगी।
लाइट, ठीक है सर। अब हमारा डायग्राम आ जाएगा सर।
हम ये कह सकते हैं आउटर मोस्ट आई का ये part cornea, then this space, then lens, then this space and then finally retina.
cornea हो गया sir, Retina, बिल्कुल सही है सर
आई का outer most part sclera, middle choroid और इनर मोस्ट रेटिना।
जी,
तो हमारे को लाइट सेंसिटिव पार्ट देखना है। लाइट सेंसिटिव पार्ट यहां पर कौन सा होगा?
रेटिना
रेटिना। लाइट यहां से आई तो सबसे पहले लाइट इस कॉर्निया पर गिरनी चाहिए
जी सर। एक सर ये एक्वस ह्यूमर और विट्रस ह्यूमर की भी हम लोग बात करें तो वो भी हम लोग देख लेते हैं। लेंस और कॉर्निया के बीच में जो फ्लूइड होता है उसे हम एक्वस ह्यूमर कहते हैं जी।
जी, एक्वस ह्यूमर बोलेंगे, एक्वस ह्यूमर,
और लेंस और रेटिना के बीच में जो फ्लूइड भरा हुआ है जेल लाइक,
इसको विटरस ह्यूमर बोलेंगे जी
विट्रस ह्यूमर कहेंगे। यही तो है ना सर जिसके कारण ग्लूकोमा हमें हो जाता है प्रेशर क्रिएट होने से।
जी। वो इसलिए होता है कि यहां से यहां तक एक कैनाल ऑफ स्लेम प्रेजेंट होती है। यदि इसमें इंफ्रा ऑर्बिटल प्रेशर हाई हो जाए तो ये कैनाल ऑफ स्लेम ब्लॉक हो जाती है, तो यहां से लाइट यहां पर नहीं पहुंच पाएगी और फ्लूइड नहीं पहुंच पाएगा, और फ्लूइड नहीं पहुंच पाएगा तो उससे क्या होगा कि बिल्कुल ब्लैक दिखाई देगा।
अच्छा अच्छा, ब्लॉक हो जाती है, नहीं लाइट नहीं, वो फ्लूइड नहीं पहुंच, हाँ फ्लूइड नहीं पहुंच, डिजीज डेवलप हो जाती है,
तो हम कह सकते हैं कि उसे काला पानी या काला मोतिया भी कह सकते हैं, ग्लाउकोमा
काला मोतिया। और सर एक ये कंफ्यूजन बच्चों को बहुत बार होता है, क्योंकि मैंने क्लासेस लिए तो ये हमेशा मुझसे मुझ तक जो क्वेश्चन आया है कि आउटर और इनर लेयर में वो कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं।
जी।
तो सर एक बार जैसे हम लोग देखें तो सबसे बाहर की लेयर कौन सी हो गई यहाँ पर?
सबसे outer sclera, then choroid, then retina
sclera. hmm तो आउटर हमें बाहर की तरफ से अंदर ऐसे लेना है ना, आउटर मतलब जो आई बॉल के सबसे बाहर की तरफ है, और इनर जो हमारी लाइट के पाथवे पे सामने आ रही है।
जी जी। अब यहां पर रेटिना में भी ये होगा, रेटिना का कट सेक्शन देखेंगे तो कट सेक्शन देखेंगे तो जो कोरोइड के साइड में है वो आउटर होगी और जो इनर होगी वो, तो मैं इनर की फॉर्म में गैंग्लियोनिक कह सकता हूं, then bipolar and then photoreceptor
हाँ लेट कट सेक्शन देख जी, cells, यानी रोड्स और कोन्स तो उनपे तो लाइट लास्ट में कोरोइड की साइड में होगी सर।
choroid की साइड में होगी, समझ गए।
तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम लोग क्वेश्चन को अरेंज करें सर तो किस तरीके से होगा देखिए, तो कॉर्निया, तो
तो लाइट आएगी सबसे पहला कॉर्निया, then aqueous humour, then vitreous humour and then retina.
ji sir lens होगा, हाँ, तो फर्स्ट पर सर कॉर्निया हो गया, फिर एक्वस ह्यूमर हो गया, फिर लेंस हो जाएगा सर, और फिर लास्ट में Vitreous humour.
जी जी जी, vitreous humour.
Sir retina इसने दिया ही नहीं सर, तो यही दे रखा है इसने। तो इसके हिसाब से हम आंसर्स देख लेते हैं कि फोर्थ किस पे फर्स्ट में आ रहा है। तो देखिए फोर्थ फर्स्ट ऑप्शन में भी आ रहा है सर और थर्ड में भी आ रहा है, तो
it mean second और फोर्थ तो हो ही नहीं सकता
तो यहाँ पे तो फिफ्टी फिफ्टी हो गया है ना सर।
जी।
फिर हमारा सर आ रहा है सेकंड नंबर पे सेकंड ऑप्शन। तो स्टूडेंट्स ये देखिए आंसर वापस आपको यहीं पर ही शायद मिल जाएगा, क्योंकि फिर देखिए फर्स्ट आ गया आ, हमारा, देखिए फोर्थ पे जो थर्ड पे कौन सा आ रहा है, फर्स्ट आ रहा है, और लास्ट में कौन सा आ रहा है, फोर्थ नंबर पे थर्ड आ रहा है। तो ये हो गया सर, तो ये तीन हो गए गलत, और सही आंसर जो हमें टेंथ का मिल गया वो कहां मिल गया, फर्स्ट ऑप्शन पे मिल गया।
फर्स्ट में।
चलिए सर नेक्स्ट पे चलते हैं।
क्लियर?
सेलेक्ट the correct statement, सही कथनों का हमें क्या करना है, चयन करना है। Neurons regulates endocrine activity but not vice versa.
ये स्टेटमेंट तो सर इनकरेक्ट हो गया, क्योंकि Nervous system और endocrine system ये दोनों एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है।
Ji sir,
ये मैसेज भी सेंड कर सकता है और हार्मोन की तरफ से ये मैसेज भी सेंड कर सकता है।
हाँ हाँ बिल्कुल sir,
It means first statement क्या हो गया? रॉन्ग।
रॉन्ग हो गया। Endocrine glands regulates neural activity but not vice versa,
ये स्टेटमेंट भी सिमिलर स्टेटमेंट है, it means ये भी क्या हो गया? रॉन्ग।
wrong हो गया sir. Endocrine glands regulate neural activity and nervous system regulates endocrine gland,
It means दोनों एक दूसरे को कोऑर्डिनेट मैनर में काम कर रहे हैं। It means ये स्टेटमेंट क्या हो गया? करेक्ट।
करेक्ट हो गया। Neither hormone control neural activity और nor the neurons control the endocrine activity, बिल्कुल ही गलत हो गया सर।
ये तो बिल्कुल ही स्टेटमेंट, तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा?
थर्ड हो गया सर, आगे सोचने की जरूरत ही नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट,
निम्न which of the following structure bear the audio receptor in ear, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सी संरचना में कर्ण में श्रवण ग्राही उपस्थित होते हैं। यानी कि ये उस ऑर्गन की बात कर रहा है जो वाइब्रेशंस को नर्व इंपल्स में कन्वर्ट कर रहा था, तो वो किस पार्ट पर लोकेटेड है?
अभी हमने डायग्राम देखा, उस डायग्राम में ऑर्गन ऑफ कोर्टाई कहां पर प्रेजेंट था?
जी बेसिलर मेम्ब्रेन पे था,
बेसिलर मेम्ब्रेन पर। तो हम ये कह सकते हैं बेसिलर मेम्ब्रेन पर ऑडियो रिसेप्टर प्रेजेंट
प्रेजेंट होते हैं। तो सही आंसर सर हमारा बेसिलर मेम्ब्रेन हो गया।
सेकंड होगा,
क्यों, आगे सोचने की जरूरत ही नहीं है इसमें, क्योंकि टेक्टोरियल मेम्ब्रेन तो गलत हो गया, क्योंकि वो तो कहीं ना कहीं स्ट्राइक होती है तभी इंपल्सेस जनरेट करता है ऑर्गन ऑफ कोर्टाई।
जिसके ऊपर Sensory hair cell bend करेंगे तो एक्शन पोटेंशियल जनरेट करवाने में हेल्प करती है, लेकिन मेन बेसिलर मेम्ब्रेन पर यदि स्ट्रेचेबिलिटी में भी यदि प्रॉब्लम आ जाए तो साउंड की जो हाई पिच और लो पिच वॉइस जो होती है, जैसे कि एजिंग बुढ़ापा आता जाता है वैसे सुनाई देना कम हो जाता है, तो कहीं ना कहीं बेसिलर मेम्ब्रेन की स्ट्रेचर स्ट्रेचेबल पावर में भी क्या हो जाती है, प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है।
ji sir, हाँ टेक्टोरियल, जी सर कम हो जाता है सर, प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है।
तो करेक्ट आंसर क्या होगा सर इसका?
सेकंड हो गया sir basilar membrane.
Next,
Next पे चलते हैं सर।
Which of the following statements are is correct. हमने सर इस तरीके इसमें काफी बच्चों को फायदा होना चाहिए, क्योंकि देखिए आजकल जो क्वेश्चंस आ रहे हैं वो इस पे बहुत आते हैं कि कौन सा करेक्ट है और कौन सा इनकरेक्ट है। स्टेटमेंट वो एनसीईआरटी के आपको मल्टीपल चॉइस है,
मल्टीपल चॉइस टाइप के कि आपको ये देखना है कि कौन करेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो इसको बी या सी करेक्ट है या ए या बी करेक्ट है। इस बार भी ए I P M T ने, एन टी ए ने जो क्वेश्चन पूछे हैं तो ए I P M T में जो क्वेश्चन आए थे वो इसी बेस पर आए थे।
हाँ हाँ इसी बेस पे आए थे सर। ये आजकल ट्रेंड बन गया, मतलब बेसिकली एग्जामिनर कंफ्यूज करके बच्चे को गलत करवाना चाहता है, वो हाई लेवल पे नहीं जाता पर वो बार बार कंफ्यूज करना चाहता है बच्चों को, तो इसलिए। तो चलिए सर थर्टीन नंबर का क्वेश्चन देखते हैं अपन। डेंड्राइट्स are long, मेरे से तो आगे पढ़ा ही नहीं जा रहा सर, गलत है क्योंकि dendrites are long fibre which branches distal end.
ये तो शॉर्ट फाइबर होता है। अभी हमने स्ट्रक्चर देखी थी न्यूरॉन की, तो उसमें सबसे फर्स्ट लेबलिंग हमने क्या की थी, डेंड्राइट्स, और वो क्या थे, short.
Short dendrite की की थी सर, Short fibre थे, तो गलत हो गया सर बिल्कुल।
It means first wrong हो गया।
Axons are short, short हाँ तो गलत हो गया।
Axon long fibre था, ये भी क्या हो गया, रॉन्ग।
एक्सॉन तो कैसा है, शॉर्ट बता रहा है सर, ये गलत हो गया है ना। Cell body of a neuron contains cytoplasm, nucleus with cell organelles and Nissl granule. तो साइटॉन की बात कर रहे हैं, बिल्कुल सही है सर ये।
ये स्टेटमेंट करेक्ट है क्योंकि उसमें एक्सोप्लाज्म की फॉर्म में साइटोप्लाज्म भी होगा
हम्म वो एक्सॉन में होगा ये जी,
एक्सोन के अंदर, लेकिन साइटोप्लाज्म सेल बॉडी के अंदर भी प्रेजेंट होगा जी।
सेल बॉडी जिसे हम साइटॉन भी कहते हैं सर, है ना,
न्यूक्लियस न्यूक्लियस भी प्रेजेंट होता है और निसल ग्रेन्यूल भी प्रेजेंट होगा और डिफरेंट सेल ऑर्गेनल भी वहां पर प्रेजेंट होंगे।
प्रेजेंट होगा, प्रेजेंट होंगे तो हमारा सही हो गया।
तो ये स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट
फिर फोर्थ है, the dendrite transmits nerve impulses away from the cell body to its synapse. तो गलत हो गया सर, डेंड्राइट तो सेल बॉडी की तरफ करते हैं और जो एक्सॉन है वो अवे करता है।
जी, टुवर्ड्स सेल बॉडी जी,
यहां पर सर ये भी पूछा गया सेंट्रीपीटल और सेंट्रीफ्यूगल,
फ्यूगल। लेकिन एक चीज और भी है, इस तरीके का जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो हमें इतने सारे ऑप्शन पढ़ने में टाइम कंज्यूम हो रहा है, तो क्यों ना हमें पता था फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है तो हम फर्स्ट स्टेटमेंट ऑप्शन में यदि ऐसा तुरंत हमें पता लग जाए तो डायरेक्ट हम ऑप्शन भी टिक कर सकते हैं।
ये
फर्स्ट ऑप्शन कहां कहां दिया हुआ है, सेकंड में तो ये भी रॉन्ग हो गया, फोर में ये भी रॉन्ग हो गया, रॉन्ग हो गया।
रॉन्ग हो गया, ये भी रॉन्ग।
It means correct statement क्या होगा, फर्स्ट
और ये ये जो प्रैक्टिस है ये आती है प्रैक्टिस करने से। ये जो प्रैक्टिस एग्जाम में सॉल्व करने का जो तरीका स्किल है वो आप जितने क्वेश्चंस निकालेंगे तो ये जनरेट हो पाती है। टॉपर्स जो होते हैं वो फटाफट से उनके अंदर एक आंसर जजिंग डेवलप हो जाती है कि कैसे मतलब फटाफट उनको आंसर तक पहुंचना है।
जी
तो जैसा आपने बिल्कुल सही कहा कि हमने फर्स्ट गलत है तो हम इतना क्यों पढ़े, देखिए इसमें फर्स्ट आ रहा है, इसमें फर्स्ट आ रहा है और इसमें फर्स्ट आ रहा है, तो ये तीनों तो गलत ही हो गए।
जी, फर्स्ट।
तो सही आंसर कौन सा हो गया सर? फर्स्ट ऑप्शन हो गया। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं सर।
You are watching a horror movie, ठीक है, आप हॉरर मूवी देख रहे हैं, जो भी आपको बहुत ज्यादा डरावनी मूवी लगती है उसकी बात हो रही है यहाँ पे। And you notice your heart is beating fast and mouth is dry, it is because, यानी कि
it means उस व्यक्ति का मुंह सूख रहा है, इसका मतलब सलाइवरी सिक्रेशन इनहिबिट हो चुकी है।
इमरजेंसी कुछ। हाँ सर सही बात है,
दूसरी चीज, हार्ट बीट यदि बढ़ गई है तो इसका मतलब कोई ना कोई इमरजेंसी सिचुएशन डेवलप हो चुकी है सर।
बॉडी को डर लग रहा है तो बॉडी को ऐसा लगने वाला है कि भूत जो है वो टीवी से निकल करके अभी बाहर आ जाएगा।
जी
तो ऐसी कंडीशन में बॉडी अपने आप को इमरजेंसी कंडीशंस के लिए प्रिपेयर करेगी और यहां पर
जी, तो इसके लिए हम ये कह सकते हैं कि body triple F hormones secrete कर सकती है,
ये रिस्पॉन्स बिल्कुल जनरेट हो जाएगा, फियर, फ्लाइट और फाइट।
फाइट। जी
तो यहां पर एक सिस्टम हमारा वर्क करता है जो ऑटोनॉमिक सिस्टम का पार्ट है, जो जिसे हम लोग क्या कहते हैं सर बताइए?
जी, ऑटोनोमिक Nervous system, इसको हम दो पार्ट में क्लासिफाई कर सकते हैं, सिंपैथेटिक Nervous system और Parasympathetic nervous system.
सिंपैथेटिक और और parasympathetic nervous system. जी सर,
एक हिंट तो सर हमें यहां से मिला कि उसका माउथ जो है वो ड्राई हो गया, इसका मतलब सलाइवरी सिक्रेशन क्या हो गया, इनहिबिट हो गया।
माउथ ड्राई हो गया सर, इनहिबिट हो गया,
उसको इनहिबिट करने का काम कौन करता है? सिंपैथेटिक।
सिंपैथेटिक
या तो इस पार्ट से ही हमारा क्वेश्चन सोल्व हो सकता है।
सॉल्व हो सकता है, हार्ट
दूसरा ये कह रहा है कि हार्ट बीट इंक्रीज हो गई, हार्ट बीट को इंक्रीज करने का काम कौन करेगा?
सिंपैथेटिक।
सिंपैथेटिक। तो हम ये कह सकते हैं कि करेक्ट आंसर इसका क्या होना चाहिए? Sympathetic nervous system.
तो sir autonomic nervous system basically में ऑटोनोमिक Nervous system के अंदर जो सिंपैथेटिक Nervous system है ये बॉडी को इमरजेंसी कंडीशंस के लिए एक तरीके से प्रिपेयर कर रहा है।
जी, और ऐसी कंडीशंस में जो ट्रिपल एफ हार्मोन, इसका मतलब ये सिंपैथेटिक जहां पर फाइबर पहुंचते हैं, हम ये कह सकते हैं ये एड्रिनल ग्लैंड के दो पार्ट है, एड्रिनल कॉर्टेक्स और एड्रिनल मेडुला।
अच्छा, मेड्यूला
तो ये एड्रिनल मेडुला को एक्टिवेट करेगा ट्रिपल एफ रेस्पॉन्स जनरेट करने के लिए, और वो एड्रेनलिन और नॉर एड्रेनलिन निकालता है।
निकालता है। तो सर सही आंसर हमारा सेकंड ऑप्शन हो गया, जिसे हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र कहते हैं।
सेकंड तंत्र,
एड्रिनल मेड्यूला से याद आया सर, ये पार्ट जो है हमारा, एक बार इस तरीके का क्वेश्चन पूछा गया है कि हाइपोथैलेमस के कंट्रोल में है या नहीं है, यानी सुप्रारीनल ग्लैंड के अंदर जो बात कर रहे हैं सर उसके दो पार्ट है, बाहर की तरफ तो कॉर्टेक्स हो गया और अंदर की तरफ मेड्यूला हो गया, ठीक है। तो सर ये मेड्यूला ये हाइपोथैलेमस के डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कंट्रोल यानी पिट्यूटरी के कंट्रोल में है या नहीं है सर?
ये पार्ट जो है ये डायरेक्टली कंट्रोल में नहीं है, ये आउटर जो पार्ट है ये कंट्रोल में है, लेकिन मेडुला पार्ट कंट्रोल में नहीं।
नहीं है, क्योंकि यहां नहीं है, क्योंकि मेड्यूला तो डायरेक्ट किससे कंट्रोल हो रहा है, ए एन एस वाले जो फाइबर्स हैं उनके थ्रू कंट्रोल हो रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं सर।
Which of the following is a true false regarding central nervous system? अब सेंट्रल Nervous system की बात कर रहा है तो एक चीज तो दिमाग में क्लियर हो गई कि मैं अगर इस तरीके से आपके सामने स्टैंड हूं तो ये जो मेरे बॉडी का सेंट्रल पोर्शन है, इस पर जो Nervous system का पार्ट प्रेजेंट होगा वही क्या है, सेंट्रल Nervous system है। तो इस पे क्या प्रेजेंट है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड।
इसका मतलब ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। तो सीएनएस के मैं दो पार्ट यहां पर ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड
यानी कि अब हमें इन दोनों से रिलेटेड स्टेटमेंट्स यहां पे पूछे गए।
दोनों को इंक्लूड कर सकते जी।
Brain act as the command and control system,
हमारी सभी एक्टिविटी को कमांड और कंट्रोल करने के लिए ब्रेन है जी।
तो ये सही हो गया सर, है ना? True. Brain is also control circadian rhythms of our body, यानी कि दैनिक लय को भी क्या करता है, नियंत्रित करता है।
इसका मतलब हमारे ब्रेन में इस रिदम को मेंटेन करने के लिए circadian rhythm means twenty four hour को मेंटेन करना है, स्लीप और वेकअप साइकिल को मेंटेन करना है, तो ये भी ब्रेन करेगा क्योंकि ब्रेन के अंदर बायोलॉजिकल क्लॉक प्रेजेंट है,
क्लॉक प्रेजेंट होती है सर, जो कि क्या कहलाती है, पीनियल ग्लैंड कहलाती है।
पीनियल ग्लैंड,
और किसका सिक्रेशन करती है सर, मेलाटोनिन हार्मोन का सिक्रेशन करती है।
मेलेटोनिन।
बिल्कुल सही है, तो इसको भी ट्रू कर देता हूं सर मैं।
जी
Intersensory association, memory and communication is also the function of central nervous system.
जी, हमारे सीएनएस में ये दोनों पार्ट है, इसका मतलब कोई भी इंफॉर्मेशन इन दोनों से रिलेटेड होगी वो करेक्ट है।
बिल्कुल
अब इसमें यहां पर ब्रेन से रिलेटेड
ब्रेन से रिलेटेड मेमोरी है ही सर।
ब्रेन से रिलेटेड एक एरिया प्रेजेंट होता है, उस एरिया से रिलेटेड ये फंक्शन है sensory association, memory and communication.
Cerebral cortex के अंदर वो जो एरियाज हमारे लोब में प्रेजेंट होते हैं जो बेसिकली मेमोरी को भी कंट्रोल करते हैं, है ना, तो ये बिल्कुल ब्रेन का पार्ट है, तो सही हो गया सर ये स्टेटमेंट।
जी जी, उन एरियाज को एसोसिएशन एरियाज भी बोलते हैं।
बिल्कुल सर, एसोसिएशन एरियाज कहते हैं। फिर C N S is divided into two divisions called somatic neural system and autonomic neural system.
नहीं, ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया क्योंकि सीएनएस जो पार्ट है वो इस तरीके के डिवीजन में डिवाइड नहीं होता
नहीं होता, बल्कि हम ऐसा कह सकते हैं Nervous system अगर हम डिवाइड करते हैं तो सीएनएस एक उसका पार्ट है,
और सीएनएस के अलावा दूसरा पार्ट हम पीएनएस कंसीडर करते हैं।
पीएनएस कंसीडर करते हैं, तो ये तो गलत हो गया है ना सर।
जी,
तो यहां पर हमारे सामने टीटीएफ हमें यहां पर देखना है, तो स्टूडेंट्स टीटीएफ हमें कहां मिल रहा है सर, सेकंड ऑप्शन में हमें मिल जाता है।
सेकंड ऑप्शन में
देखिए पहला गलत हो गया, थर्ड गलत हो गया, फोर्थ गलत हो गया और सेकंड ऑप्शन हमारा सही आंसर हो गया। Resting membrane potential is maintained by, तो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल की बात कर रहा है तो ये इसी से रिलेटेड क्वेश्चन हमने किए थे।
अभी कुछ देर पहले हम इसी से रिलेटेड क्वेश्चन भी कर रहे थे।
तो ये एक्सोलेमा हमारी इस तरीके से, और अब एक्सोलेमा के ऊपर की तरफ हमने क्या देखा था कि क्या होता है, plus positive ions और अंदर की तरफ नेगेटिव होता है।
positive ions, नेगेटिव आयंस
और यहां पर हमने, जैसा कि आपने सर बात भी की थी, क्वेश्चन आपने पूछा भी था, यहां पर एक पंप प्रेजेंट होता है जो तीन सोडियम आयंस को तो बाहर की तरफ भेजता है और दो पोटेशियम आयंस को अंदर की तरफ।
बाहर भेजेगा, दो पोटेशियम को अंदर की तरफ।
और ये किसका यूज करता है सर,
ये एटीपी का कंजम्पशन करेगा, क्योंकि इसको रेगुलेट करने के लिए हमें यहां पर जो बाहर की तरफ सोडियम है वो कंसंट्रेशन ऑलरेडी हाई है, तो हमें कंसंट्रेशन के अगेंस्ट काम करवाना है, तो इसके लिए हमें एनर्जी स्पेंड करनी पड़ेगी।
जी। हम्म अगेंस्ट काम करना है, करनी पड़ेगी। तो इसको सर सोडियम पोटेशियम पंप के नाम से हम लोग जानते हैं।
जी,
तो यही वो है जो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल को
माइनस सेवेंटी मिलीवोल्ट पर मेंटेन कर।
मेंटेन कर रहा है, यानी कि बेसिकली ये हमारे न्यूरॉन को पोलराइज्ड स्टेट में रख रहा है, और इसमें होने वाली डिस्टर्बेंस से ही ये जब डीपोलराइज्ड होगा वो ही हमारा नर्व इंपल्स कहलाता है, एक्शन पोटेंशियल की।
जी जी, एक्शन पोटेंशियल की फॉर्म में।
तो सर सही आंसर इसका सेकंड ऑप्शन हमें मिल जाता है सर।
सेकंड,
अब सर आइडेंटिफाई करना है ए से लेकर के ई तक आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, तो यानी कि ये जब दिमाग में हमारे आए तो ये बात पेनक्रिया की यहां पर हो रही है सर,
बिल्कुल। और पेनक्रियाज हमारी बॉडी की कैसी ग्लैंड है?
मिक्स ग्लैंड है सर,
मिक्स ग्लैंड है, और ये डिफरेंट हार्मोन से रिलेटेड है।
हम्म
इसका मतलब उस मिक्स ग्लैंड में कौन सा part?
Endocrine portion.
Endocrine portion की बात कर रहा हूं।
तो पेनक्रिया के अंदर सर निन्यानवे परसेंट तो एसिनी पार्ट होता है जो कि पेनक्रियाटिक जूस का फॉर्मेशन करता है, और one percent islets of Langerhans होते हैं जो,
जी जी जी, तो ये वन परसेंट पार्ट है और निन्यानवे परसेंट एक्सोक्राइन पार्ट है।
हाँ सर
तो इस वन परसेंट पार्ट में कौन कौन सी सेल्स प्रेजेंट है उनके बारे में क्वेश्चन पूछा गया।
एक्सोक्राइन पार्ट है जी सर। तो अब हम देखें कि ये बता रहा है has two type of main cell. वैसे तो सर हमने देखा है डेल्टा भी होती है, पर ये दो मेन सेल की बात कर रहा है। ए सेल सीक्रेट इंसुलिन, तो सर हमें पता है इंसुलिन कौन सी सीक्रेट करेगी, बीटा सेल सीक्रेट करती है, तो यहां पर मैं लिख सकता हूं बीटा और कॉजेज।
जी, बीटा सेल्स। जी,
और हमें पता है सर इंसुलिन क्या करता है, हमारी सेल्स को खाना खिलाने का काम करता है, यानी कि ब्लड में क्या करता है, ग्लूकोज को बोलता है कि आप चले जाओ सेल में, सेल की परमिएबिलिटी ग्लूकोज के लिए बढ़ा देता है ताकि ग्लूकोज सेल में चले जाए ब्लड से। तो हाइपो,
तो हम ये कह सकते हैं इस ग्लूकोज को ये ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर रहा होगा, या इस ग्लूकोज के लेवल को ये भी कह सकते हैं कम कर रहा होगा।
जी सर, और इस कंडीशन को हम हाइपो ग्लाइसीमिया कहते हैं।
तो हाइपो जी,
हाइपो का मतलब कम और ग्लाइसीमिया ग्लूकोज की ब्लड के अंदर।
ब्लड के अंदर जी
हाँ तो सर डी मतलब देखा जाए मेन तो डी में फिर हमारा क्या हो गया, हाइपोग्लाइसीमिया लिख सकता हूं सर मैं,
जी
हाइपोग्लाइसीमिया, ठीक है। फिर बी सेल जो सी सीक्रेट कर रहा है और ई हो रहा है। अब ऐसे क्वेश्चंस में क्या है कि हम एक वाइल्ड गैस बता सकते हैं कि मेन सेल्स हैं, तो फिर हमें पता है कि मेन सेल दूसरी कौन सी होगी, अल्फा, अल्फा होगी।
जी, अल्फा सेल्स,
तो अल्फा सेल, और अल्फा सेल सर किसका सिक्रेशन करती है, ग्लूकागॉन का सिक्रेशन करती है।
ग्लूकागोन का।
और ये ग्लूकागोन इस सेल बीटा सेल का एंटागोनिस्ट होता है। इसका मतलब यहां पर हाइपो है तो यहां पर हमें हाइपर ग्लाइसेमिक कंडीशंस करनी पड़ेगी।
एंटागोनिस्ट है सर ग्लाइसीमिया, यानी कि ये सर क्या कर रहा है, hyper
glycaemic
glycemic, hyper glycemic condition ये डेवलप कर रहा है।
जी,
ये सर आजकल जो कंसेप्ट है, मैं अभी क्वेश्चन पे आ रहा है, ये आजकल सर बहुत ज्यादा यूज हो रहा है इंटरमिटेंट फास्टिंग के नाम से। एक बड़ी ही दिलचस्प चीज जिससे विराट कोहली, बड़े बड़े जो लोग हैं सर वो फिट रहने के लिए आजकल क्या करते हैं कि अपने चौबीस आवर्स में से कुछ टाइम पीरियड तक केवल खाना खाते हैं और लंबे समय तक फास्टिंग रखते हैं। तो फास्टिंग के दौरान जो उनकी बॉडी के अंदर जो इंसुलिन है, क्योंकि अब इंसुलिन सीक्रेट नहीं हो पाता, ग्लूकागॉन सीक्रेट होता है, तो ग्लूकागॉन क्या करता है कि सर उनके अंदर बॉडी में जो फैट है उसे बेसिकली वापस ग्लूकोज में कन्वर्ट करवाने का काम करता है। उनके अंदर जो ग्लाइकोजन स्टोर है उसे ग्लूकोज ग्लाइकोजेनोलाइसिस प्रोसेस है।
ग्लाइकोजिनोलाइसिस प्रोसेस से
तो ये यूज किया जाता है आजकल मतलब बॉडी को फिट रखने के लिए, इंटरमिटेंट फास्टिंग के लिए। तो सर हमने लेबलिंग कर दी है, अब हम इसको ऑप्शंस में से फटाफट मिला लेते हैं। तो सर देखिए ए पर ये बता रहा है अल्फा सेल, तो गलत हो गया, ए पर तो बीटा है, रॉन्ग।
फर्स्ट रॉन्ग
ए पर बीटा बता रहा है, सही बात है सर। बी पर अल्फा बता रहा है, सही है।
जी,
सी पर ग्लूकागॉन बता रहा है, सी पर ग्लूकागॉन है सर। डी पर हाइपोग्लाइसीमिया, सही है सर।
ये भी सही है,
ई पर हाइपरग्लाइसीमिया, ये भी सही है।
ये भी सही है।
तो सेकंड ऑप्शन सही हो रहा है। ए पर सर फिर इसने अल्फा बता दिया तो गलत हो गया सर, ये तो पढ़ना ही नहीं है आगे। फिर ए पर बीटा बता दिया, बी पर अल्फा बता दिया, सी पर ग्लूकागोन बता दिया और डी पर अब इसने हाइपरग्लाइसीमिया, जो कि गलत हो गया क्योंकि इंसुलिन तो क्या कर रहा है, हाइपोग्लाइसीमिया कर रहा है।
ग्लाइसीमिया जो कि रॉन्ग है, कंडीशन डेवलप करेगा।
तो हमारा सर सही आंसर जो है वो क्या हो जाता है, सेकंड हो जाता है।
सेकंड
Which of the following is both hormone and enzyme? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन आया सर, क्योंकि ये स्पेलिंग का बहुत बड़ा कंफ्यूजन देखने को मिलता है।
जी, यहां पर हार्मोन और एंजाइम की तरह बिहेव करेगा, इसका मतलब किसी सबस्ट्रेट को डिग्रेड करके वो प्रोडक्ट में चेंज कर रहा होगा।
जी
तो हम ये मान के चले एक ये रेनिन है और एक रेनिन ये होता है,
हाँ
इसका सिक्रेशन तो हमारे स्टमक पार्ट में हो रहा है, और एक रेनिन ये है, ये सिक्रेट कौन कर रही है?
जी सर,
किडनी।
किडनी करती है।
और इसका मेजर रोल किसमें होगा? रास सिस्टम में, रेनिन
एंजियोटेंसिनोजन एल्डोस्टेरोन सिस्टम,
सिस्टम। इसमें इसका मतलब ये रेनिन यहां पर एंजियोटेंसिनोजन पर एक्ट करेगा।
बिल्कुल सर।
एंजियोटेंसिनोजन एक लॉन्ग पेप्टाइड है, मैं कह सकता हूं more than three fifty amino acid है उसमें।
जी जी three fifty amino acid है sir, amino Acids है जी।
three fifty, more than three fifty amino acid. उस एमिनो एसिड के सीक्वेंस को हम बोल रहे हैं एंजियोटेंसिनोजन, और इस एंजियोटेंसिनोजन को सबस्ट्रेट की तरह बिहेव करता है और ये रेनिन क्या करेगा, इसको बीच बीच में से तोड़ देगा।
टेंसिनोजन, बिल्कुल सर
ये रेनिन किडनी से सिक्रेट होने वाला हार्मोन भी हो गया और इस एमिनो एसिड को ten amino acid ten amino acid के सीक्वेंस में तोड़ रहा है। इसका मतलब ये डेका पेप्टाइड में तोड़ने का काम भी कर रहा है।
जी सर।
तो ये रेनिन हार्मोन की तरह भी बिहेव किया और यहां पर एंजाइम की तरह। It means correct option क्या होगा, फोर्थ।
फोर्थ हो जाएगा, है ना सर।
जी।
और वो वाला जो रेनिन है ये बच्चों में
मिल्क का initial step of milk digestion में ये हेल्प करेगा और ये इनएक्टिव फॉर्म में जब होता है तब इसे प्रोरेनिन बोलते हैं और प्रोरेनिन को रेनिन में कन्वर्ट करने का काम एच सी एल करेगा।
प्रोरेनिन एच सी एल के द्वारा करता है। और सर एक इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा था हमने, देखा बच्चों में तो जो मिल्क का डाइजेशन है वो ये वाला रेनिन कर देता है, पर एडल्ट में ये कौन करता है? तो ये क्वेश्चन एक बार पूछा था कहीं पे कि एडल्ट में मिल्क का डाइजेशन कौन करता है, तो एडल्ट में ये काम कौन कर लेता है? रेनिन नहीं है तो सर कौन है हमारे पास? स्टोमक में प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम पेप्सिन है। तो एडल्ट में मिल्क के डाइजेशन में हेल्प करने का काम कौन करता है? पेप्सिन कर लेता है।
जी।
तो ये हो गया सर हमारा। नेक्स्ट पे चलते हैं। Uh, match the uh, source gland with it uh, with its respective hormone as well as the function। यानी कि सर हमें हार्मोन के साथ में किसको मैच करवाना है? फंक्शन को मैच करवाना है।
जी।
तो सोर्स ग्लैंड से सर हम डिस्कस करते हैं। पहला थायराइड दे रखा है, थायरोक्सिन हार्मोन को रिलीज करवा रहा है, regulate the blood calcium level,
लेकिन थायरोक्सिन हार्मोन जो है, थायरोक्सिन हार्मोन इस एक्टिविटी को रेगुलेट नहीं करता है। रेगुलेट इसको करने के लिए तो कैल्सिटोनिन चाहिए।
कैल्सिटोनिन चाहिए सर, तो
it means हम इसको
गलत कर देते हैं सर। एंटीरियर पिट्यूटरी से सर ये ऑक्सीटोसिन निकलवा रहा है,
एंटीरियर पिट्यूटरी ऑक्सीटोसिन रिलीज करता ही नहीं है।
करता ही नहीं है सर
ऑक्सीटोसिन और वैसोप्रेसिन जो हार्मोन है ये तो हाइपोथैलेमस के न्यूक्लियाई से रिलीज होगा।
वो न्यूक्लियस है जिसे बेसिकली ब्लड में रिलीज करवाता है जो हमारा पोस्टीरियर पिट्यूटरी करवाता है, तो ये भी स्टोर करने, तो ये भी गलत हो गया सर।
it means ये भी क्या पोस्टीरियर पिट्यूटरी जो उसको स्टोर करने का काम करता है। जी।
अब पोस्टीरियर पिट्यूटरी वैसोप्रेसिन, आपने बिल्कुल पहले एक नाम भी लिखा था, बच्चों को शायद याद भी होगा कि इसी को हम क्या कहते हैं, एडीएच कहते हैं।
एडीएच।
स्टिमुलेट रीसॉर्प्शन या फिर reabsorption of water in distal tubule in nephron. तो ये बात सही है सर एकदम कि ये क्या करता है, वाटर कंजर्वेशन का काम कर रहा है, तो थर्ड ऑप्शन हमारा सही हो जाता है।
जी जी
फिर कॉर्पस ल्यूटियम से सर इसने एस्ट्रोजन सीक्रेट करवा दिया जो कि गलत है,
जी। कॉर्पस ल्यूटियम जो है वो एस्ट्रोजन का सिक्रीशन कर सकता है स्मॉल अमाउंट में, लेकिन लार्ज अमाउंट में प्रोजेस्ट्रॉन का करेगा।
स्मॉल अमाउंट प्रोजेस्ट्रॉन का करेगा,
लेकिन एस्ट्रोजन प्रेगनेंसी को सपोर्ट नहीं करता है। प्रेगनेंसी सपोर्टिंग हार्मोन क्या होता है?
प्रोजेस्टेरोन, इसकी वजह से ये भी रॉन्ग हो गए।
यही यही बात सर मैं आपको मतलब डिस्कस इस पे आपको देना चाहता था जोर। अगर सर ये यहां पर ये ऑप्शन चेंज कर देता तो फिर क्या हम इसको सही मान लेते कॉर्पस ल्यूटियम एस्ट्रोजन का?
जी नहीं, कार्पस ल्यूटियम के साथ में यदि फंक्शन की फॉर्म में पूछा जाए तो हम इसी तरीके से रिप्रेजेंट भी करते हैं कि लार्ज अमाउंट में प्रोजेस्ट्रॉन और स्मॉल अमाउंट में एस्ट्रोजन, क्योंकि इस तरीके का क्वेश्चन पहले भी I P M T में पूछा जा चुका है
प्रोजेस्ट्रॉन करता हूं, स्मॉल अमाउंट में एस्ट्रोजन। तो सर पूछा जा चुका है सर। आजकल एक दो क्वेश्चन ऐसे कंफ्यूजन डाले जाते हैं टॉपर डिसाइडिंग क्वेश्चंस के तौर पर, जिसमें पूरे इंडिया में जिससे कंट्रोवर्सी क्रिएट होती है।
और उसमें ऑप्शन प्रोजेस्ट्रॉन ओनली भी दिया हुआ है और एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन बहुत भी दिया हुआ है।
दोनों बोथ भी दिया हुआ
करेक्ट आंसर क्या होगा उसका? स्मॉल अमाउंट में estrogen and large amount में
है estrogen प्रोजेस्ट्रॉन। तो सर सही आंसर जो हो गया वो हमारा कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया।
थर्ड थर्ड
तो चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है हमारे सामने ट्वेंटी नंबर का।
जी
Select the names of the hormones which the following terms are associated. यानी कि ये जो टर्म्स हमें दे रखी है सर, इनको जो ऑप्शन में हार्मोन है उनके साथ हमें एसोसिएट करना है।
बिल्कुल
पहला biological clock, pregnancy hormone, hypercalcemic hormone और एंटी डायबिटिक हार्मोन। तो तरीका वही अपना सर, इनको भूल जाते हैं, इनके सामने इनके हार्मोन्स का नाम लिख लेते हैं हम।
जी। तो बायोलॉजिकल क्लॉक की यदि बात की जाए तो हम ये कह सकते हैं कि बायोलॉजिकल क्लॉक हमारी बॉडी में कौन सी है?
Pineal,
pineal body. और पीनियल बॉडी किसकी बात, कौन से हार्मोन को सिक्रेशन कराएगी?
Melatonin sir,
melatonin. तो इसका मतलब ए के सामने मेलेटोनिन आना चाहिए।
मेलेटोनिन लिख देते हैं सर, बिल्कुल। बी प्रेगनेंसी हार्मोन की बात कर रहा है सर,
प्रेगनेंसी हार्मोन अभी कुछ देर पहले हमने बात की थी कि कार्पस ल्यूटियम जो है वो स्मॉल अमाउंट में एस्ट्रोजन और लार्ज अमाउंट में प्रोजेस्ट्रॉन सिक्रेट करता है, जो कि एक प्रेगनेंसी को मेंटेन करने का काम।
प्रोजेस्ट्रॉन प्रेगनेंसी को मेंटेन करने का काम करता है
तो प्रेगनेंसी मेंटेन हार्मोन क्या है? प्रोजेस्ट्रॉन।
प्रोजेस्ट्रॉन। तो उसके सामने सर हम प्रोजेस्ट्रॉन लिख देते हैं।
जी।
ओके सर। फिर है हाइपरकैल्सेमिक, हाइपर
यहां से रिलेटेड दो टर्मिनोलॉजी है, हाइपर कैल्शियमिक और हाइपो।
और हाइपोकैल्सेमिक।
हमारे ब्लड में जितना कैल्शियम है उस कैल्शियम को उठाकर बोन के ऊपर डिपॉजिट करने का काम कैल्सिटोनिन कर रहा है।
बिल्कुल सर,
तो ब्लड के कैल्शियम को क्या करेगा वो? डिक्रीज करेगा।
डिक्रीज कर रहा है
तो हाइपोकैल्शियमिक क्या हुआ? कैल्सिटोनिन।
कैल्सिटोनिन
और पैराथार्मोन इसका एंटागोनिस्ट है, तो पैराथार्मोन पैराथायरॉइड ग्लैंड से जो रिलीज होता है तो वो क्या करेगा?
एंटागोनिस्ट अपोजिट
हाइपर कैल्शियमिक।
कैल्शियम।
तो इसके सामने हम पैरा
हमारी बॉडी में जो कैल्शियम का मेन सोर्स है वो बोन्स है, यानी कि और बोन के ऊपर को बेसिकली डिसॉल्व करके या उसका रीमॉडलिंग करके बोन से कैल्शियम जो है वो ब्लड में जो ला रहा है वो हार्मोन पी टी एच है ना सर।
जी
तो हाइपर कैल्शियमिक यानी हाइपर मतलब ज्यादा, कैल्शियमिक मतलब कैल्शियम का लेवल। तो इसके सामने पी टी एच लिख देता हूं सर, पैराथायराइड हार्मोन, तो पी टी एच लिख दिया सर मैंने इसके सामने।
जी
फिर anti diabetic hormone,
diabetic hormone
यानी कि इंसुलिन की बात कर रहा है सर, रिलेटेड है,
डायबिटिक हार्मोन इंसुलिन और ग्लूकागोन से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, तो इसका मतलब एंटी डायबिटिक हार्मोन मींस हमारे जी, तो वो कौन कर, इंसुलिन
जो डायबिटीज नहीं करवाता हो इंसुलिन होता है, क्योंकि किसी को डायबिटीज हो जाती है तो सर हम उसे इंसुलिन के इंजेक्शंस देते हैं ताकि उसकी बॉडी का जो ब्लड ग्लूकोज लेवल है वो बेसिकली क्या हो, डिक्रीज हो।
जी जी
तो एंटी डायबिटिक हार्मोन के सामने क्या लिख सकते हैं हम सर? इंसुलिन लिख सकते हैं, तो इंसुलिन लिख देते हैं सर।
इंसुलिन।
चलिए, मिल्क let down factor
कुछ देर पहले भी हमने क्वेश्चन में एक बात डिस्कस की थी कि हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीटोसिन जो है वो चाइल्ड बर्थ में हेल्प करता है और मिल्क let down hormone भी है, मींस वो स्मूथ मसल्स में कॉन्ट्रेक्शन करवाता है।
जी, स्मूथ मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन करवाता है जिसकी वजह से मिल्क let down होता है सर।
जी
और सर ममता का हार्मोन भी हमसे कहते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से लविंग हार्मोन है ना, तो मिल्क let down factor के सामने हम लोग क्या लिख सकते हैं?
जी, लविंग हार्मोन जिसे जी ऑक्सीटोसिन,
ममता मतलब यहाँ पे लविंगनेस की बात हो रही है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख सकते हैं सर?
टोसिन
ऑक्सीटोसिन। तो चलिए ये हमने नाम लिख दिया सर। अब हम हमारे ऑप्शंस के ऊपर मूव करते हैं। पहला मेलाटोनिन सही है सर।
जी,
सेकंड ईस्ट्रोजन इसने दे दिया, ये यहां पर गलत हो जाएगा फर्स्ट, है ना, तो पहला हम क्रॉस लगा देते हैं।
रॉन्ग हो गया
एम एस एच ये भी गलत हो गया सर, क्योंकि हमने देखा है बायोलॉजिकल क्लॉक का हार्मोन कौन सा होता है, मेलाटोनिन होता है।
जी, मिले तो
फिर मेलाटोनिन बायोलॉजिकल क्लॉक सही बैठ रहा है सर, ये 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 सही होगा। प्रोजेस्ट्रॉन बिल्कुल सही हो रहा है सर। पैराथॉर्मोन पी टी एच जिसको शॉर्ट में लिख सकते हैं, तो ये हमारा हाइपरकैल्सीमिक हो गया। फिर इंसुलिन एंटी डायबिटिक हो गया, और फिर milk let down hormone oxytocin हो गया।
टोसिन।
तो थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाता है।
थर्ड स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है।
और फोर्थ में दोबारा गलती कर दी इसने, एम एस एच पहले दे दिया, तो यहां पर यह भी क्या हो गया, गलत हो गया। तो सर सही आंसर इसका हमारा हो गया थर्ड ऑप्शन।
थर्ड
नेक्स्ट में चलें sir.
Ji
The given table enlists various hormones and their chemical nature. Select the option which completes the table. तो अब यहां पर भी क्या करते हैं, तुक्के मारने के लिए पहले ऑप्शन देख लेते हैं, वही गलती है हमारे तरीके से। यहाँ पे सर फिलअप है, उन्हें हम पहले फिल कर देते हैं, फिर उनको हम लोग इससे मैच कर लेंगे।
जी जी, एक साइड में हार्मोन दिया गया है और दूसरी साइड में केमिकल कंपोजिशन दिया गया।
और कंपोजिशन दिया हुआ है सर,
अब केमिकल कंपोजिशन को देखा तो हमारे पास डिफरेंट उनके नेचर दिए गए हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि यहां पर टेस्टोस्टेरोन का नेचर हमें पता है।
नेचर दिए हुए हैं सर, बिल्कुल पता है सर, स्टीरॉइडल हार्मोन है
टेस्टोस्टेरोन का नेचर कैसा है, तो हम ये कह सकते हैं ये स्टीरॉइड होगा।
जी सर, ये स्टीरॉइड हो जाएगा। थायरोक्सिन
थायरोक्सिन जो है वो क्या है, आइडोथायरोनिन नेचर का है,
आइडोथायरोनिन नेचर का है तो आइडोथायरोनिन लिख सकते हैं सर,
आइडोथायरोनिन
ओके। और सर पेप्टाइड हार्मोन जो है वो जो यानी कि पेप्टाइड जो अमीनो एसिड के ग्रुप्स की जब चेन से,
जी। अब इन ऑप्शंस में यदि देखा जाए तो फर्स्ट ऑप्शन में कॉर्टिसोल दिया गया है।
कॉर्टिसोल
कॉर्टिसोल क्या पेप्टाइड हार्मोन होगा?
नहीं होगा सर, steroid है, गलत हो गया।
कॉर्टिसोल तो स्टीरॉइड है, it मींस ये तो रॉन्ग हो गया।
सेकंड में सर इंसुलिन, ठीक है,
हाँ, इंसुलिन एक पेप्टाइड हार्मोन
हो सकता है ना, होता ही है खैर, पर ये गलत हो जाएगा सर। फिर सेकंड नंबर स्टीरॉइड होना चाहिए, है ना, गलत हो गया।
क्योंकि सेकंड में क्या होना चाहिए? स्टीरॉइड, तो इसकी वजह से सेकंड
फिर सर कोर्टिसोल दे दिया वापस से, तो ये भी एक तरीके से हमारा रॉन्ग हो गया।
रॉन्ग हो गया।
और फिर फोर्थ नंबर पे देखें तो सर ये बिल्कुल हमा, हमारा ऑप्शन सही बैठ सकता है। पेप्टाइड इंसुलिन हो गया, टेस्टोस्टेरोन स्टेरॉइड हो गया आपने जैसा लिखा, थायरोक्सिन आइडोथायरोनिन हो गया, और फिर अमाइनो एसिड डेरिवेटिव का हार्मोन एपिनेफ्रिन,
एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन है जो टायरोसिन डेरिवेटिव हार्मोन है जी।
यानी कि हार्मोन है, यानी एड्रेनलिन भी हम इसे कह सकते हैं।
यहां पर पेप्टाइड के फॉर्म में यह भी पूछा जा सकता है कि how many amino acids are there, तो इंसुलिन के अंदर यदि वो मैच्योर इंसुलिन है तो उसके अंदर इक्यावन एमिनो एसिड्स पर
अमाइनो एसिड का देखे जाते हैं ना उसके स्ट्रक्चर के अंदर। बाईस नंबर का क्वेश्चन आ गया sir, vomiting centre is located in the, वमन केंद्र किसमें उपस्थित होता है? तो वॉमिटिंग सेंटर वही सेंटर हो गया जिसके कारण वॉमिटिंग होती है, यानी कि जो हमारा स्टोमक कंटेंट है उसे माउथ के थ्रू, जिसमें रिवर्स पेरिस्टालिसिस हम लोग देखते हैं।
जी वो माउथ के थ्रू बाहर आ जाए जी,
तो सर वॉमिटिंग जो है वो एक प्रकार का हमारा देखा जाए तो इनवॉलेंट्री एक्शन है, और इनवॉलेंट्री सेंटर्स जिस मैक्सिमम इनवॉलेंट्री सेंटर्स जिस ब्रेन के जिस पार्ट पे होते हैं वो मेडुला होता है ना।
मेडुला
ये क्वेश्चन एन टी एस सी में सर एक बार पूछा गया था, इसलिए तो इस हिसाब से हम ऑप्शंस देख लेते हैं।
जी,
तो पहला मेडुला दे रखा है, second stomach and sometimes in duodenum, फिर थर्ड दे रखा है जी आई ट्रैक्ट, और फोर्थ दे रखा है हाइपोथैलेमस। तो सर सही आंसर फिर हमारा मेडुला ऑब्लिंगटा हो जाता है।
मेडुला ओब्लोंगेटा होगा। अब इस वोमिटिंग के रीजन बहुत सारे हो सकते हैं। वोमिटिंग के रीजन फूड पॉइजनिंग हो सकता है, वोमिटिंग का रीजन प्रेगनेंसी हो सकता है, वोमिटिंग का रीजन जब हम प्लेन से माउंटेन की तरफ जाते हैं हाइपोक्सिया जैसी कंडीशन डेवलप होती है तब हो सकता है।
जी सर, हाँ तब भी हो सकता है सर।
तो इसके रीजन बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन इस वोमिटिंग के लिए जो वोमिटिंग सेंटर रेस्पॉन्सिबल है वो हमारे ब्रेन के कौन से पार्ट में, हाइंड ब्रेन के मेडुला पार्ट में लोकेटेड है
मेड्यूला पार्ट है, मेड्यू मेड्यूला वाले। हाइंड ब्रेन में तीन पार्ट होते हैं, पोन्स और सेरेबेलम तो पड़ोसी हो गए आमने सामने, और उनके नीचे वाला घर मेड्यूला ऑब्लेंटा का हो गया, और वहां से हमारी स्पाइनल कॉर्ड निकलती है।
जी। कॉर्ड अराइज होती
ठीक है सर, तो आंसर इसमें फर्स्ट लगा देता हूं मैं। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं सर। पैराथायरॉयड हार्मोन अभी हमने देखा भी था, पी टी एच। अब ये पी टी एच की बात कर रहा है, तो सर वही वाली बात है, आपने बताया भी था इस चीज को। ये हमारी इस तरीके से बोन हो गई और ये हमारा ब्लड हो गया जिसमें ब्लड फ्लो कर रहा है,
जी
ठीक है। तो सर यहां पर कैल्शियम और फॉस्फेट का पूरा गेम है रिलेटेड, तो हम क्या देख सकते हैं कि पी टी एच हार्मोन जो है ये बेसिकली बोन से कैल्शियम किस में डाल रहा है, ब्लड में डाल रहा है, यानी कि
जी, ब्लड के अंदर यहां पर कैल्शियम आ गया, इसका मतलब ब्लड का कैल्शियम लेवल अप हो गया, तो हम इसे कह सकते हैं हाइपर
हाँ जी हाइपर कैल्शियमिक,
कैल्शियमिक। पहले तो हम ये चेक कर सकते हैं कि इससे रिलेटेड यदि कोई ऑप्शन दिया गया है तो वो करेक्ट होगा।
करेक्ट हो जाए। पर सर ये यहां पर बात कर रहा है जैसे stops the absorption of calcium from intestine, ये तो गलत बात होगी क्योंकि अगर हम इसके बोन वाले फंक्शन के अलावा फंक्शन देखें तो कहीं ना कहीं ये चाह रहा है कि कैल्शियम का लेवल ब्लड में क्या हो, इंक्रीज हो, तो ये रोकेगा नहीं बल्कि बढ़ाएगा।
जी, इसका मतलब ये अलग अलग पोजीशन पर भी काम करता है, बोन के अलावा किडनी पर काम भी करता है, स्मॉल इंटेस्टाइनल पार्ट पर भी काम करता है।
जी काम करता है इंटेस्ट जी। तो फर्स्ट गलत हो गया सर क्योंकि ये इसने स्टॉप लगा दिया सर वर्ड जो कि नहीं है ना।
जी जी
Second, stimulate the release of calcium by the kidney, तो ये भी वो बात वही कह रहा है कि कैल्शियम का लॉस करवा रहा है, बल्कि ये तो इसका काम तो कैल्शियम कंजर्व करने का है,
जी, कैल्शियम ब्लड के लेवल को इंक्रीज करना है, ये भी रॉन्ग हो गया
इंक्रीज करना, तो ये भी गलत हो गया सर, ये फर्स्ट भी गलत है। Cause the blood calcium level to decrease, तो ये भी गलत है।
बिल्कुल। ये तो हाइपर कैल्शियमिक होना चाहिए था, ये क्या कह रहा है हाइपो, तो ये भी रॉन्ग हो गया।
हाइपर हाइपो की बात कर रहा है तो गलत हो गया सर,
जब थ्री स्टेटमेंट रॉन्ग हो गए, फोर्थ को चेक करने की जरूरत जी
है ही नहीं। फिर भी हम इसके अंदर फोर्थ में हमें एक एडिशनल इंफॉर्मेशन आ रही है सर, फॉस्फेट लेवल की बात कर रहा है ये, causes blood phosphate level to decrease, तो हम कह सकते हैं कि कैल्शियम के लेवल को तो ये बढ़ाता है।
जी, तो हम ये भी कह सकते हैं कि पीटीएच का एक दूसरा रोल भी पता लगा कि कैल्शियम के लेवल को तो इंक्रीज करता है बट
जी। फॉस्फेटेमिया, हाँ हाइपोफॉस्फेटिक कह लीजिए चाहे फॉस्फेटेमिया कह लीजिए, यानी कि
हाइपोफॉस्फेटिक, हम ये कह सकते हैं कि फॉस्फेट के लेवल को तो क्या कर रहा है डिक्रीज, और कैल्शियम के लेवल को क्या कर रहा है, करेक्ट स्टेटमेंट क्या होगा
घटा रहा है, हाँ बढ़ा रहा है। तो कैल्शियम के रिगार्डिंग हम देखें तो हाइपर कैल्शियमिक है और हाइपोफॉस्फेटेमिक है, है ना सर?
जी।
तो सही आंसर हमारा फोर्थ हो जाता है। ठीक है सर, नेक्स्ट पे चलते हैं। Low levels of adrenal cortex and aldosterone hormone result in, अब ये डिजीज से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया सर कि एड्रिनल कॉर्टेक्स तथा एल्डोस्टेरोन हार्मोन के निम्न स्तर के परिमाण स्वरूप होता क्या है?
तो इसमें
तो एल्डोस्टेरोन हार्मोन रिलीज कहां से होता है?
ये हम बात करें कि दो पार्ट हैं, ये एड्रिनल का कॉर्टेक्स पार्ट है, ये एड्रिनल का मेडुला।
जी
इस मेडुला पार्ट की ओरिजिन अलग है, कॉर्टेक्स की ओरिजिन अलग है।
अलग है, और कॉर्टेक्स
हमें इससे लेना देना नहीं है अभी, हम केवल किसकी बात कर रहे हैं, क्योंकि नेम में दिया गया है क्वेश्चन में एड्रिनल कॉर्टेक्स
जी एड्रिनल कॉर्टेक्स की जी, और एड्रिनल कॉर्टेक्स की तीन लेयर है, G F R, zona glomerulosa, glomerulosa, fasciculata और reticularis.
जी, zona glomerulosa और zona glomerulosa, fasciculata and reticularis ji, sex corticoid,
Mineralocorticoid, glucocorticoid और सेक्स कॉर्टिकॉइड। glucocorticoid में मेन हार्मोन हो गया कॉर्टिसोल और मिनरलोकॉर्टिकॉइड का मेन हार्मोन हो गया एल्डोस्टेरोन। और ये बात एल्डोस्टेरोन की कर रहा है, एल्डोस्टेरोन में डिजीज की बात कर रहा है कि ये सर इसके लो लेवल से कौन सी डिजीज होती है,
aldosterone जी। इसकी वजह से एडिसन्स डिजीज।
डिजीज डेवलप होती है, और हाई से कशिंग सिंड्रोम।
जी, यदि इनका लेवल अलग अलग है तो हमें यह देखना पड़ेगा सेक्स कॉर्टिकॉइड का अलग लेवल है या जोना फैसिकुलेटा से ग्लूकोकॉर्टिकॉइड से उसका लेवल अलग है, या जोना ग्लोमेरुलोसा है तो उसका एल्डोस्टेरोन का लेवल अलग अलग है।
अच्छा जी,
अभी ये डिक्रीज करने की बात कर रहा है तो डिक्रीज करने से एडिसन disease
हमें एडिसन डिजीज हो जाएगी। तो सर फर्स्ट ऑप्शन जो है हमारा ये क्या हो जाता है, करेक्ट हो जाता है।
correct.
इंसुलिन फंक्शंस डैश, ठीक है, इंसुलिन कार्य करता है। अब इंसुलिन का फंक्शन आ गया स्टूडेंट, बात वही हो गई सर कि इंसुलिन का काम क्या है कि ब्लड जो है, ब्लड का जो ग्लूकोज लेवल है उसे डिक्रीज करने का काम करता है, जिसकी वजह से सर क्या होता है, hypo
Glycemic condition,
glycemic condition।
hypoglycemic condition हुई है, इसका मतलब इस ग्लूकोज को कहीं ना कहीं सेल्स के पास भेज दिया, सेल्स के पास भेज दिया तो वो ग्लूकोज को कंज्यूम भी कर सकती है और ग्लूकोज को स्टोर भी करवा सकती है ग्लाइकोजन की फॉर्म में।
हम्म स्टोरेज। तो इसको देख करके सर एक जीमन की सी बात याद आ जाती है कि क्या वो हलवाइयों ने बहुत सारा खाना बना के तैयार कर रखा है, पर जिमाने वाले जो होते हैं, आप कहीं बैठे हैं जो पत्तल में आपको सर्व करते हैं, तो इंसुलिन बेसिकली एक तरीके से सर्विंग एजेंट का काम कर रहा है, यानी कि वो बेसिकली सेल्स की जो मेम्ब्रेन है उनकी परमेबिलिटी को इंक्रीज कर रहा है ग्लूकोज के लिए, ताकि वो ग्लूकोज को ले सके।
जी,
ठीक है, तो
तो यहां पर एक्सेस अमाउंट में यदि ब्लड के अंदर ग्लूकोज है तो ये क्या कर लेगा, उसको स्टोर कर लेगा।
तो इसको ये ग्लाइकोजन के फॉर्म में
अगर स्टोर नहीं कर पाएगा और ब्लड के अंदर ही ग्लूकोज ज्यादा इंक्रीज हो जाए तो ऑब्वियसली वो यूरिन के थ्रू बाहर आ जाएगा, तो डायबिटीज जैसी कंडीशन डेवलप हो सकती।
जी मेलाइटस डेवलप हो जाएगी सर। तो अब इसके हिसाब से आंसर देखते हैं, promote the storage of nutrients, ठीक है,
हाँ बिल्कुल, स्टोरेज करने का काम कर रहा है।
करता है। Lower the blood glucose level by stimulating liver fat and muscle cell to metabolize glucose, यानी कि ब्लड ग्लूकोज लेवल को क्या कर रहा है, ये लो कर रहा है।
तो हमारे ब्लड के अंदर जितना भी ग्लूकोज है वो ग्लूकोज लीवर के अंदर जाएगा तो लीवर के तो बहुत सारे फंक्शन है, ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्जन, ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्जन, बहुत डिफरेंट टाइप के फंक्शंस परफॉर्म करता है।
हम्म Liver, yes sir,
fat की फॉर्म में जा रहा है, इसका मतलब वहां पर मसल्स के अंदर एडिपोसाइट उसको स्टोरेज करवा देंगे, इसका मतलब फर्स्ट स्टेटमेंट भी करेक्ट है और ये सेकंड स्टेटमेंट भी correct।
जी सर, सेकंड भी सही है। Stimulate uptake of glucose by cells, तो ये बिल्कुल बात सही है,
बिल्कुल सेल्स ने अपटेक कर लिया उस ग्लूकोज को, it means ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है।
करेक्ट है,
तो हम कह सकते हैं more than one options are correct, या मैं कह सकता हूं फर्स्ट, सेकंड और third all of।
All of the above. अब ये ऑल ऑफ the above का सर बहुत, ये क्वेश्चन एक आप लोगों को एक मोरल, एक सीख देने के लिए क्वेश्चन है कि ऑल ऑफ the above देखते, क्योंकि इस क्वेश्चन में तो स्टूडेंट्स तीनों की तीनों ऑप्शन मिल गए, पर आमतौर पर कई बार कंफ्यूजन करने के लिए क्या करता है सर, वो examiner all of the above दे देता है और बच्चों को लगता है कि इसमें answer all of the above ही जाएगा।
जी जी
ठीक है, तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना है, आपको अपने नॉलेज के हिसाब से ऑप्शंस को चेक जरूर करना है।
क्योंकि यहां पर वन टू थ्री ऑप्शन दिए हैं, क्या पता फाइव ऑप्शन दे सकता था और ऑप्शन में ये कह सकता था one two three correct and four five incorrect, ऐसी इंफॉर्मेशन भी दे सकता है।
जी incorrect. जी sir. Overproduction of hormones by the adrenal cortex produce a disorder which is known as। अब सर ये वहां पर इसने बात की थी जो लो प्रोडक्शन की बात की थी, और यहां पर ये बात कर रहा है ओवर प्रोडक्शन की, यानी एड्रिनल वल्कुट द्वारा हार्मोन के उच्च स्रावन के कारण एक विकार उत्पन्न होता है जिसे क्या कहते हैं?
हम ये देख सकते हैं एक्रोमेगेली जो डिसऑर्डर है ये ग्रोथ हार्मोन के हायर लेवल से होगा।
जी हायर लेवल से होता है सर।
डायबिटीज इंसिपिडस ये ए डी एच के लोअर से होगा।
ये ए डी एच के लो लेवल से जी
एक्सोप्थैल्मिक गोइटर जो है जिसमें आई बॉल, it means ये किससे रिलेटेड है?
बाहर की तरफ निकल जाती है थायराइड ग्लैंड के थायरोक्सिन हार्मोन से,
थायराइड ग्लैंड से, थायरोक्सिन हार्मोन के।
एक्सेस लेवल से।
और कुशिंग सिंड्रोम जो है ये adrenal, it means adrenal cortex जो है उस एड्रिनल कॉर्टेक्स में ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स का लेवल यदि यहां पर ओवर प्रोड्यूस हो जाए तो कुशिंग सिंड्रोम होगा।
जी तो यानी कि सर जो हम लोग देखें अगर इससे रिलेटेड बात करें तो हमारा फोर्थ ऑप्शन सही हो गया है ना सर। आगे चलते हैं। Which of the following hormones are responsible for glycogenolysis? Glu
Glycogenolysis means glycogen का ब्रेकडाउन हुआ है,
हम्म बिल्कुल सर। ग्लूकोनियोजेनेसिस या कार्बोहाइड्रेट को छोड़ के जो फैट और एक्स्ट्रा है उन्हें कन्वर्ट करना ग्लूकोज में,
it मींस ग्लूकोज के अंदर।
ठीक है। देखो ग्लूकोनियो, नियो मतलब नई चीज से ग्लूकोज बना दिया। आमतौर पर क्या है, ग्लूकोज का या तो किसी को डिक्रीज करके बनाया जाता है, किसी बड़े कार्बोहाइड्रेट को तोड़ करके, या फिर किसी छोटे से फिर उसको कन्वर्ट किया जाता है। ग्लूकोनियोजेनेसिस कई बार कंफ्यूजिंग हो सकता है। फैट को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर दिया, प्रोटीन को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर दिया, इस प्रोसेस को ग्लूकोनियोजेनेसिस कहते हैं।
लिपोलाइसिस it means lipid का क्या हो रहा है यहां पर?
ब्रेकडाउन, लिपो मतलब लिपिड और लाइसिस मतलब टूटना, और प्रोटियोलाइसिस, प्रोटियो मतलब प्रोटीन और लाइसिस मतलब ब्रेकडाउन।
ब्रेकडाउन हो रहा है, प्रोटीन का ब्रेकडाउन हो रहा है।
जी
तो इनसे रिलेटेड हमें हार्मोन को एनालिसिस करना है कि कौन कौन से हार्मोन है।
ठीक है सर। तो पहला ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, ग्लूकागॉन, कैटेकोलामाइंस,
ये सभी हार्मोन ग्लाइकोजिनोलाइसिस, ग्लूकोनियोजेनेसिस, लिपोलाइसिस और प्रोटियोलाइसिस के लिए रेस्पॉन्सिबल है।
बिल्कुल, तो ये सही हो गया सर हमारा। कोर्टिसोल, ग्लूकागॉन, एपिनेफ्रिन और नॉरएपिनेफ्रिन,
ये भी इसी से रिलेटेड है
बिल्कुल। Corticosterone, glucagon, adrenaline and noradrenaline
जी, ये भी शुगर मेटाबॉलिज्म से रिलेटेड
रिलेटेड है, और all of the above statement are more or less correct.
less correct,
तो सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? फोर्थ, ये वाला हमारा आंसर हो जाएगा।
more or less correct.
अब सर यहाँ पर एक एन सी ई आर टी का डायग्राम है जिसे हमें लेबल करना है और उनके हिसाब से ऑप्शंस को हमें आइडेंटिफाई करना है। तो लेबलिंग स्टार्ट करते हैं सर। ये जो ई है ये बेसिकली किसको शो कर रहा है? इस तरीके के जो डायग्राम है उसमें हमें एक वाइल्ड गैस करना है उसके आसपास के स्ट्रक्चर्स के बारे में।
ये हाइपोथैलेमस को रिप्रेजेंट कर रहा है,
और जी जो है सर ये रिप्रेजेंट कर रहा है पिट्यूटरी।
पिट्यूटरी ग्लैंड को रिप्रेजेंट कर रहा है।
और अगर आप इसको एरो में जाएंगे, क्योंकि तो आप देखिए एरो की तरफ जाएंगे तो ये मेडुला ऑब्लांगेटा भी यहाँ पर दिख रहा है, पर हम एंडोक्राइन से रिलेटेड इसमें ऑप्शंस है हमारे पास, तो हम इसको पिट्यूटरी ग्लैंड कंसीडर करते हैं। जी।
एफ जो है ये पीनियल बॉडी को रिप्रेजेंट कर रहा है,
ए जो है वो थायराइड और पैराथायरॉइड ग्लैंड को रिप्रेजेंट कर रहा है, और बी जो है वो थाइमस को कर रहा है,
पैराथायरॉइड को, थाइमस को,
और सी जो है सर ये पेनक्रियाज को, पेनक्रियाज का भी कौन सा पोर्शन, एंडोक्राइन पोर्शन, ठीक है सर।
पैनक्रियाज को,
और डी जो है ये सुप्रारीनल ग्लैंड को, यानी कि हमारी एड्रिनल ग्लैंड को।
एड्रिनल।
सुप्रारीनल इसलिए कहते हैं क्योंकि ये किडनी के सुपीरियर पार्ट पे प्रेजेंट होती है। फिर इसमें तो क्या दे दिया, इसमें तो मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम दोनों एक साथ ही दे दिए, पर हमें पता है कि ह्यूमंस जो है उनमें मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट अलग इंडिविजुअल में होता है और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट अलग इंडिविजुअल में होता है। तो यह दोनों गोनेड्स दे रखे हैं, ये ओवरी हो गया और ये टेस्टिस हो गया।
अब हम इसको मैच करवा सकते हैं लेबलिंग के बेसिस पर।
जी बिल्कुल। पहला सर ए को थाइमस बता रहा है ये, तो फर्स्ट ऑप्शन तो गलत हो गया क्योंकि ए क्या है, थायराइड और पैराथायरॉइड।
पैराथायरॉइड
ए को थायराइड बता रहा है, सही बात हो सकती है। सी को पेनक्रियाज बता रहा है और एफ को पीनियल बता रहा है, तो I think यही ऑप्शन जो है वो करेक्ट होगा।
ये भी सही करेक्ट है,
ए को फिर इसने थाइमस बता दिया, जी को पीनियल बता दिया और एफ को पिट्यूटरी बता दिया, तो ये भी स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा, जी क्या है, पिट्यूटरी है, तो ये गलत हो गया, हो ही नहीं सकता।
रॉन्ग हो गया, रॉन्ग। ए थाइमस हो ही नहीं सकता,
ए जो है वो थायराइड, बी जो है वो हार्ट और एफ जो है वो पिट्यूटरी।
बी हार्ट नहीं है।
हाँ, तो ये सेकंड ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा।
करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा?
तो सर नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारे पास, लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड की बात कर रहा है, तो हमें पता है लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड हमारी बॉडी में कौन सी होती है सर?
जी वो थायराइड है, लेकिन यदि लार्जेस्ट ग्लैंड पूछा जाता तो लार्जेस्ट ग्लैंड बॉडी की कौन सी है?
हाँ,
लीवर।
लीवर हो जाता है,
लेकिन ये कैसी है? एक्सोक्राइन नेचर की है।
क्राइन ग्लैंड
लेकिन हमें यहां पर ये वर्ड भी ध्यान रखना है कि ये एंडोक्राइन ग्लैंड के बारे में पूछा है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा?
थायराइड हो जाएगा। फिर the hormone that support pregnancy and stimulate mammary glands for the formation of alveoli for the storing milk is secreted from, यानी कि ये ऐसे आ चुका है जो,
इस तरीके का क्वेश्चन पहले भी आ, कि मिल्क let down hormone कौन सा होगा, वो तो ऑक्सीटोसिन है, लेकिन यहां पर क्या है, प्रेगनेंसी को सपोर्ट कर रहा है।
हाँ ऑक्सीटोसिन था सर, पर ये बात कर रहे हैं सपोर्ट प्रेगनेंसी, तो प्रेगनेंसी को सपोर्ट करने वाला तो प्रोजेस्ट्रॉन है, जिसके कारण प्रेगनेंसी कंटिन्यू करती है। और ये पूछ रहा है सर कि ये कहां से बेसिकली रिलीज होता है?
तो ये ओवरीज के अंदर corpus luteum formation होता है।
corpus luteum से होता है,
ग्राफियन फॉलिकल जैसी रप्चर होगी तो रप्चर्ड पार्ट जो कार्पस ल्यूटियम में कन्वर्ट होगा वो लार्ज अमाउंट में प्रोजेस्ट्रॉन और स्मॉल अमाउंट में एस्ट्रोजन का सिक्रेशन करेगा, मींस
रप्चर होती है, एस्ट्रोजन का सिक्रेशन करेगा। ल्यूटीन पिगमेंट डिपॉजिट हो जाने से वो कॉर्पस ल्यूटियम में कन्वर्ट हो जाती है। तो सही आंसर अपीयरेंस होती है।
और येलो कलर में अपीयरेंस आता
तो सही आंसर फोर्थ हो गया सर। नेक्स्ट पे चलते हैं। Sertoli cell stimulated by, Sertoli cell की यहां पर बात कर रहा है सर, ये जो बेसिकली सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर हमारे प्रेजेंट होती है,
है। ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल हो गई,
मेल रिप्रोडक्टिव टेस्टिस के अंदर हम लोग देख रहे हैं, ये
ये
जर्मिनल एपिथेलियम हो गई और इनके अंदर Sertoli cells
these are the Sertoli cells और यहां पर इंटरस्टिशियल सेल्स प्रेजेंट है।
cells बिल्कुल इंटरस्टिशियल टिश्यू में
इस सर्टोली सेल को स्टिमुलेट कौन करेगा?
एफ एस एच हार्मोन करता है सर
एंटीरियर पिट्यूटरी का हार्मोन, और एंटीरियर पिट्यूटरी का हार्मोन यहां पर कौन सा?
जी, follicle stimulating hormone
तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका?
F S H हो जाएगा sir. Which part of mammalian brain controls the voluntary respiration? तो अब रेस्पिरेशन की बात आ रही है तो हमें पता है कि जो रेस्पिरेटरी सेंटर्स हैं वो हमारे ब्रेन की, हाइंड ब्रेन के किस पोर्शन में प्रेजेंट है
ये दो तरीके की एक्टिविटीज होती हैं, एक होती है इनवॉलेंट्री एक्टिविटीज और एक होती है वॉलेंट्री एक्टिविटी।
जी? वॉलेंट्री एक्टिविटीज
यदि हम किसी भी क्लास में बैठकर कोई भी स्टडी कर रहे हैं तो ऐसे टाइम पर हम इनहेल और एक्सहेल कर रहे हैं तो वो इनवॉलेंट्री एक्टिविटी है।
जी बिल्कुल
यदि हम कोई योगा कर रहे हैं तो उस टाइम पर हम फोर्सफुली इनहेल और फोर्सफुली एक्सहेल कर रहे हैं तो एक वॉलेंट्री एक्टिविटी है।
जी
तो इसमें फोर ब्रेन का पार्ट काम करेगा और इसके अंदर हाइंड ब्रेन का पार्ट काम करेगा।
बिल्कुल, और यहीं पर
हाइंड ब्रेन का पार्ट काम करेगा तो कौन सा करेगा?
इनवॉलेंट्री,
इनवॉलेंट्री और मेडुला।
और यहीं पर वो बच्चे गलती करेंगे कि रेस्पिरेटरी सेंटर की बात आ गई तो आंसर मेडुला लगा देंगे।
लेकिन यहां पर क्या पूछा गया है?
वॉलेंट्री यानी कि जब आप रामदेव जी की तरह योगा करें तब आपका कौन सा वाला ब्रेन का पार्ट कंट्रोल करेगा, तो फिर कौन सा करेगा?
वो इसके लिए सेरेब्रम पार्ट काम करता है फोर ब्रेन।
सेरेब्रम करेगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? मेडुला नहीं होगा, क्या होगा? सेरेब्रम होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको अच्छे से रखिएगा दिमाग में। फिर identify the main functions of the cerebrum of human brain the given statement. ठीक है सर, हमें फंक्शंस देखने हैं सेरेब्रम के। Control the contraction of voluntary muscles through frontal lobe, बिल्कुल
बिल्कुल करेक्ट है कि फ्रंटल लोब जो है वो वॉलेंट्री एक्टिविटी को, अभी हमने देखा कि सेरेब्रम जो पार्ट है वो वॉलेंट्री एक्टिविटी को कंट्रोल करेगा, करेक्ट।
कंट्रोल करता है सर।
Control the movement, memory, vocabulary through the frontal lobe,
It means ये मेमोरी से रिलेटेड है, तो ये भी कौन करेगा? सेरेब्रम। सेरेब्रम का कौन सा part? Frontal lobe.
frontal lobe करेगा। Control the temperature, taste, touch, pain through the parietal lobe,
हाँ, किसी भी मैप को आइडेंटिफाई करना है या पेन को या टच को या टेस्ट को आइडेंटिफाई करना है तो इसके अंदर फोरब्रेन का पैराइटल लोब काम करेगा।
काम करता है। Control the hearing and sense of smell through occipital and frontal lobe,
No, ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। ऑक्सीपिटल विजन के लिए रिलेटेड होता है, फ्रंटल लोब ये डिफरेंट एक्टिविटीज के लिए रेस्पॉन्सिबल है, लेकिन आपको यहां पर हियरिंग मैकेनिज्म को यदि आइडेंटिफाई करना है तो इसके लिए हमारा ब्रेन का साइड जिसे हम बोलते हैं टेम्पोरल जो पार्ट है वो करेगा।
responsible है। टेम्पोरल लोब वो काम करता है, गलत हो गया।
ये ऑप्शन क्या हो गया? Wrong.
तो सही answer sir first, second और Third option.
It means third.
तो सही आंसर कौन सा हो जाता है हमारा?
थर्ड
थर्ड ऑप्शन हो जाता है। Synaptic vesicles found in, synaptic vesicles कहां पाई जाती है? अभी हमने सर सेक्शन भी देखा था इस तरीके का, ये हमारा प्री सिनेप्टिक, ठीक है, और ये हमारा पोस्ट सिनेप्टिक। तो सर सिनेप्टिक वेसिकल्स, ये जो सिनेप्टिक नोब है इनके अंदर पाई जाती है
इनके अंदर इस तरीके की वेसिकल स्ट्रक्चर है और इनके अंदर न्यूरोट्रांसमीटर फिल होता है। वो न्यूरोट्रांसमीटर एक्साइटेटरी भी हो सकता है और
और इनहिबिटरी भी हो सकता है। ये दो न्यूरॉन के बीच का जंक्शन हो गया जिसे हमने स्नैप्स कहा, ठीक है। तो सर कहां पे पाई जा सकती है सिनेप्टिक वेसिकल?
तो हम ये कह सकते हैं प्री साइनेप्टिक neuron के अंदर ये क्या है?
Synaptic neuron, post synaptic neuron हो गया,
post synaptic neuron. तो साइनेप्टिकल वेसिकल्स कहां प्रेजेंट है?
प्री साइनेप्टिक न्यूरॉन पर। तो पोस्ट तो गलत हो जाएगा सर।
न्यूरॉन में।
सिनेप्टिक क्लेफ्ट में तो ये इनके द्वारा जो न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होता है वो जाता है, ये भी गलत हो जाएगा, और बोथ की तो यहां पर बात होती ही नहीं है, ठीक है सर। तो ये हमारा स्टूडेंट्स जो हमारे पूरे डिस्कशन हम लोगों ने किया नर्वस और एंडोक्राइन का। नेक्स्ट जो इसकी जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें हम इसी तरीके के और क्वेश्चंस को डिस्कशन करेंगे। तब मुलाकात होगी, जब तक के लिए धन्यवाद, thank you.
Thank you so much.